Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ क्लास ट्वेल्थ की हिंदी की बुक vitan bhag 2। Vitan हमारी हिंदी की पूरक पुस्तिका है, आज हम उसको शुरू कर रहे हैं। उसका प्रथम पाठ हम ले रहे हैं। प्रथम पाठ मनोहर श्याम जोशी द्वारा रचित silver wedding. Silver wedding part के अंतर्गत हमें ये चीज़ बताई जाएगी किस तरीके से पुरानी पीढ़ी और नई पीढ़ी का सामंजस्य जो है नहीं बैठता, उनके विचारों में कितना उधेड़बुन रहता है, सब चीज़ें रहती हैं। ये सब चीज़ें हमको इस पाठ के अंतर्गत दिखाई जाएंगी। इस पाठ के जो नायक हैं यशोधर बाबू, वो एक पिता हैं और उनके बच्चों और उनकी पत्नी के साथ उनका सामंजस्य आज के आधुनिक तौर तरीकों की वजह से नहीं बैठ पा रहा है। ये इस पाठ में इन्होंने बताया है। तो चलिए देखना शुरू करते हैं इस पाठ को। पाठ का नाम है सिल्वर वैडिंग। अच्छा, सिल्वर वैडिंग इस पाठ का नाम क्यों रखा गया? क्योंकि ये यशोधर बाबू जो इसके नायक हैं इस कहानी के, उनकी 25वीं सालगिरह है, शादी की 25वीं सालगिरह है जिस दिन ये कहानी मतलब लिखी गई है पूरी, उसी दिन शुरू हो रही है। वो पुरानी बातें भी याद कर रहे हैं, सब कुछ। एक पार्टी होती है, एंड में वो पार्टी खत्म होती है, फिर गिफ्ट वगैरह ओपन किए जाते हैं। इस तरीके से एक सुबह शाम से शुरू होकर रात तक ये पूरी कहानी हमारे सामने रखी गई है, जिसमें बीच में हम पुरानी यादों की तरफ भी जाएंगे। तो शुरू करें ये कहानी। यह लंबी कहानी लेखक की अन्य रचनाओं से कुछ अलग दिखाई देती है। आधुनिकता की ओर बढ़ता हमारा समाज एक ओर कई नई उपलब्धियों को समेटे हुए है, तो दूसरी ओर मनुष्य को मनुष्य बनाए रखने वाले मूल्य कहीं घिसते चले जा रहे हैं। तो यहाँ कहने का मतलब है ये काफी लंबी कहानी है, आप लोगों ने अपनी बुक में भी देखा होगा कि बहुत लंबी कहानी है। कारण ये है कि उसमें बहुत सी थोड़ी थोड़ी बातों को भी सामने रखा गया है, जैसे घर में थोड़ा बहुत सामान लाना, सब कुछ करना, ये किस तरीके से पुरानी पीढ़ी के ऊपर थोप दिया जाता है, नई पीढ़ी नहीं लेती बाहर। तो इसलिए थोड़ी थोड़ी बातों को भी इसमें मेंशन करने के कारण ये बहुत लंबी हो गई कहानी। अब ये कहानी के अंदर क्या है, जो ये आधुनिकता अपनाती हमारी नई पीढ़ी जो है, इसमें मानवता कहीं खोती चली जा रही है। कहने का मतलब बड़ों के लिए हमारे जो फर्ज होने चाहिए वो कहीं मिटते चले जा रहे हैं, हम अपने में ही खोते चले जा रहे हैं। ये चीज इस पाठ में बताई गई है। जो हुआ होगा और सम हाउ इम्प्रॉपर के दो जुमले इस कहानी के बीज वाक्य हैं। अब ये ध्यान देखिए, जो हुआ होगा, अब इसमें जो यशोधर बाबू जिनसे ज्यादा इंस्पायर रहते हैं वो किशन दा, उनके साथ जो कुछ हुआ वो, और सम how improper जो है ये तकिया कलाम है हमारे यशोधर बाबू का। तो ये दो अलग अलग हैं जो इस पूरे पार्ट में आपको हर जगह दिखाई देंगे।
जो हुआ होगा कि यथा यथा स्थितिवाद यानी जो का त्यों स्वीकार कर लेने का भाव है, तो समहाउ इम्प्रॉपर में एक अनिर्णय की स्थिति भी है। अब क्या है, जो हुआ होगा मैं मतलब जो चीज जैसी है हमने उसको वैसे ही स्वीकार कर लिया, इसका मतलब ये होता है, मतलब जो भी हुआ होगा हमने उसको एज इट इज स्वीकार कर लिया। लेकिन समहाउ इम्प्रॉपर में क्या है, हम अनिर्णय की स्थिति में है, यानी कि हम उस पर कोई निर्णय नहीं ले पा रहे हैं। जो भी जो भी परिस्थितियां होंगी उनमें हम किसी तरह का कोई निर्णय नहीं ले पाते हैं। ये दोनों ही भाव इस कहानी के मुख्य चरित्र यशोधर बाबू के भीतर भीतर के द्वंद्व हैं, यानी कि ये दोनों वाक्य उन्हीं के अंदर चलते रहते हैं। जो हुआ होगा समहाउ इम्प्रॉपर, ये वही खुद ही बोलते हैं और खुद ही उनके अंदर इन दोनों ही चीजों की लड़ाई चलती रहती है। वे इन स्थितियों का जिम्मेदार भी किसी व्यक्ति को नहीं ठहराते, वे अनिर्णय की स्थिति में हैं। मतलब जो उनके अंदर द्वंद्व चल रहा है इसके लिए भी वो किसी को जिम्मेदार नहीं मानते, बस उसमें भी वो अनिर्णय की स्थिति में क्या निर्णय लें उनको नहीं पता है। दफ्तर में सेक्शन अफसर यशोधर पंत ने जब आखिरी फाइल का काम पूरा किया तो दफ्तर की घड़ी में पांच बजकर पच्चीस मिनट हुए थे। अब जब हम कहानी आपको पढ़ा रहे हैं तो ध्यान रखिएगा, अब जैसे यशोधर बाबू किस पद पर पे थे, ये सब चीजें, उनके साल की उनकी कौन सी वेडिंग एनिवर्सरी थी, घड़ी में कितने बज रहे थे, इस तरीके के कई एमसीक्यूज प्रश्न जो हैं आपके बहुविकल्पीय प्रश्न आपके क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं। इसलिए जब भी हम पढ़ा रहे हैं तो ध्यान रखिएगा, ये छोटी-छोटी बातें आपको नोट डाउन करनी है। तो ये क्या था, फाइल शाम को सेक्शन ऑफिसर के पद पे थे, शाम को सारा काम खत्म किया। उस समय जब उन्होंने आखिरी फाइल बंद करी तो घड़ी में पाँच बज के पच्चीस मिनट, पाँच बजे ऑफिस खत्म होने का समय था, लेकिन यहाँ पाँच बज के पच्चीस मिनट हो चुका था। वे अपनी घड़ी सुबह शाम रेडियो समाचारों से मिलाते थे, इसलिए वे दफ्तर की घड़ी से को सुस्त बताते हैं। इसके कारण अधीनस्थ को भी पाँच बजे के बाद रुकना पड़ता है। वापसी के समय वे किशन दा के उस परंपरा का निर्वाह करते हैं जिसमें जूनियरों से हल्का मजाक किया जाता है। अब क्या है भाई, बड़ा अगर ऑफिसर बैठा हुआ है तो जूनियर तो जा नहीं सकते। अब जब सेक्शन ऑफिसर बैठे हैं तो उनके अधीनस्थ जितने भी लोग काम करते हैं उनको भी काम बैठना पड़ता था, तो भैया वो बैठे रहे पाँच बजे तक। अब यहाँ पे एक व्यक्ति का नाम आया है किशन दा। किशन दा कौन है, क्या है, इनके बारे में भी हमको आगे पता चलेगा, मगर इतना हम आपको बता दें, यशोधर बाबू किशन दा को बहुत फॉलो करते, उनकी हर एक बात को वो फॉलो करते। बहुत पहले जब वो यहाँ आए थे काम करने के लिए, तब उनके मतलब दिल्ली जब आए थे यशो यशोधर बाबू, तो किशन दा उन्हीं के साथ रहते थे, उन्हीं के साथ ऑफिस में काम करते थे, इसलिए उनकी हर एक बात को वो फॉलो करते थे। तो अब क्या हुआ, जब वो वापस जाने लगे तो किशन दा का एक बनाया हुआ एक नियम था कि जाते समय जितने भी ऑफिसर हैं उनके साथ हल्का फुल्का मजाक किया जाए, तो वो बस वही मजाक करते हुए निकलते हैं।
दफ्तर में नई असिस्टेंट चड्ढा की चौड़ी मोहरी वाली पतलून और ऊंची एड़ी वाले जूते पंत जी को समहाउ इनप्रॉपर मालूम होते थे। तो नया एक बंदा आया था जिसका नाम था चड्ढा, वो किस पे था? असिस्टेंट था, वो नया असिस्टेंट था चड्ढा। तो उन उसका पहनावा जो है यशोधर बाबू को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता था। उसने थोड़ी बदतमीजी पूर्ण व्यवहार करते हुए पंत जी की चूनेदानी का हाल पूछा। पंत जी ने उसे जवाब दिया। फिर चड्ढा ने पंत जी की कलाई थाम ली और कहा, यह यह पुरानी है, अब तो डिजिटल जापानी घड़ी ले लो, सस्ती मिल जाएगी। पंत जी उसे बताते ही यह घड़ी उन्हें शादी में मिली थी, यह घड़ी भी उन्हीं की तरह पुरानी हो गई है, अभी तक यह सही समय बता रही है। अब जो वो लड़का नया आया था चड्ढा, वो थोड़ा सा कहते हैं ना ब्लंट टाइप का बंदा होता है, वो वैसा था। वो तुरंत पूछता है आपकी चूनेदानी की, वो चूना खाते थे, चूनादानी कहाँ है, नहीं दिख रही, क्या है? उसको जवाब देते हैं हाँ है मेरे पास, जो भी है सही है। फिर उनकी हाथ पकड़ लेता है वो और बोलता है कि ये घड़ी तो बहुत पुरानी हो गई, आप दूसरी ले लीजिए। तो जो हमारे यशोधर बाबू हैं वो बोलते हैं कि नहीं, ये घड़ी मुझे शादी में मिली थी और आज भी एकदम सही समय बताती है, तो उसको हटाने का क्या मतलब है, कोई मतलब नहीं। इस तरह जवाब देने के बाद एक हाथ बढ़ाने की परंपरा पंत जी ने अल्मोड़ा के रेमजे स्कूल में सीखी थी। ऐसी परंपरा किशनदा के क्वार्टर में भी थी, ये जहां यशोधर ने शरण ली थी। किशनदा कुंवारे थे, पहाड़ी लड़कों का आश्रय देते थे। पंत जी जब दिल्ली आए थे तो उनकी उम्र सरकारी नौकरी के लिए कम थी। तब किशन दा ने उन्हें मेस का रसोइया बनाकर रख लिया। उन्होंने यशोधर को कपड़े बनवाकर बनवाए व घर पैसे भेजने के लिए पचास रुपए दिए। इस तरह वे स्मृतियों में खो गए। तो अब यहाँ पर क्या था कि ये जो आदत थी आगे बढ़ के जवाब देने की, इन्होंने किशन दा से ही सीखी थी। अब तुरंत ही ये यादों में खो गए कि किशन दा जब ये दिल्ली आए थे तो उस समय ये सरकारी नौकरी के लिए इनकी उम्र कम थी, तो इनको सरकारी नौकरी नहीं मिल पाई। तो क्या किया किशन दा ने, उन्होंने अपने घर में ही जो है जो मेस चलती थी उसी में इनको नौकरी, नौकर के तौर पर नौकरी दे दी, वहां वो रखने लगे। किशन दा ने इनको कपड़े बनवाए, घर भेजने के लिए पैसे देते थे, इसलिए बहुत ही ज्यादा मानने लगे यशोधर बाबू इनको। तो किशन दा क्या थे, वो पहाड़ी लड़कों जो आते थे, पहाड़ी लड़के जो आते थे उनको रखते थे। तो ये पहाड़ी हैं, ये ध्यान रखिएगा, अगर आपसे आगे कभी एमसीक्यूज में पूछा जाए तो यशोधर बाबू एक पहाड़ी थे जो दिल्ली आ, आए थे नौकरी की तलाश में। तो इस तरीके से ये पुरानी यादों में खोए थे। इतने में चड्ढा ने फिर उनको आवाज दी। क्या? तभी चड्ढा ने चड्ढा ने आवाज दे से वे जागृत हुए और मेनन द्वारा शादी के संबंध में पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए कहने लगे, now let me see, I was married on six February 1947। तो अब जब वो उनको स्मृतियों से बाहर निकाला गया तो उनका एक और अवसर था, उनसे पूछा कि आपकी शादी कब हुई थी? तो उन्होंने बोला मुझे याद करने दीजिए, मेरी शादी 6 फरवरी 1947 को हुई थी, यही थी है ना, सिक्स फरवरी सिक्स फरवरी 1947। तो ये उन्होंने बताया कि इस दिन मेरी शादी हुई थी।
मेनन ने उन्हें सिल्वर वैडिंग की बधाई दी, यानी कि आज के दिन जिस दिन कहानी हो रही थी उस दिन भी 6 फरवरी थी और इस हिसाब से उनकी शादी के 25 साल पूरे हो गए थे। तो उन्होंने बोला आपको सिल्वर वैडिंग की बहुत बहुत मुबारक हो, मेनन ने उन्होंने बोला। यशोधर खुश होते हुए झेपे और झेपते हुए खुश हुए। उनको मैं थोड़ी सी झिझक लगी मगर खुश थे वो। फिर वे इन सब बातों को अंग्रेजों के चोचले बताते हैं, किंतु चड्ढा उनसे चाय मठरी लड्डू की मांग करता है। यशोधर जी 10 रुपए का नोट चाय के लिए देते हैं, परंतु उन्हें यह समहाउ इन इम्प्रॉपर फाइंड लगता है। अतः सारे सेक्शन से आग्रह पर वे चाय पार्टी में शरीक नहीं होते। चड्ढा के जोर देने पर वे 20 रुपए और दे देते हैं, किंतु आयोजन में सम्मिलित नहीं होते हैं। उनके साथ बैठकर चाय पानी और गप गपास्टक में वक्त बर्बाद करना उनकी परंपरा के विरुद्ध था। मेनन ने उनको जो है सिल्वर वैडिंग की बधाई दी, उनको थोड़ा सा झेपे मगर खुश थे, लेकिन उन्हें ये सब सिल्वर वैडिंग मनाना, केक काटना, बर्थडे मनाना, ये सब अंग्रेजों के चोचले लगते थे, उन्हें नहीं पसंद था। मगर चड्ढा बहुत इंसिस्ट करता है तो वो 10 रुपए चाय के लिए निकाल के देते हैं, मगर वहाँ चाय के लिए रुकते नहीं। तो भाई इतना बड़ा ऑफिस है, ऑफिस है, 10 रुपए की चाय में क्या होगा। इंसिस्ट करने पे फिर और 20 रुपए देते हैं और इस तरीके से वो मना कर देते हैं कि नहीं हम नहीं बैठेंगे, क्योंकि उन्हें यहाँ पर गपशप करने के बैठ के टाइम बर्बाद करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था। यहाँ पर एक क्वेश्चन और देखिए ध्यान से बनेगा कि टोटल कितने रुपए यशोधर बाबू ने अपनी सिल्वर वैडिंग पे चड्ढा को दिए। तो पहले 10 रुपए दिए थे, फिर 20 रुपए दिए थे, ये ध्यान में रखते हुए चलिएगा। तो टोटल 30 रुपए उनको दिए थे। यशोधर बाबू ने इधर रोज बिरला मंदिर जाने और उसके उद्यान में बैठकर प्रवचन सुनने या स्वयं ही प्रभु का ध्यान लगाने की नई रीति बनाई थी। मतलब शाम को लौटते समय वो कहाँ जाते थे, बिरला मंदिर, और वहां प्रवचनों को सुनते थे। ये उनकी रोज का नियम हो चुका था। ये बात उनकी पत्नी और बच्चों को अखरती थी, क्योंकि वे बुजुर्ग नहीं थे। बिरला मंदिर से उठकर वो पहाड़गंज जाते और घर के लिए साग सब्जी लाते। इसी समय वह मिलने वालों से मिलते, घर पर से 8 बजे से पहले नहीं पहुंचते। अब देखिए 5:30 बजे वो निकल रहे हैं, वहां से बिरला मंदिर जाते थे, वहां से प्रवचन सुनते थे। प्रवचन सुनने का जो काम था वो उनके बीवी बच्चों को अच्छा नहीं लगता था, क्योंकि वो मानते थे कि आप अभी इतने जो है बुजुर्ग नहीं हैं तो क्यों ये प्रवचन वगैरह पे आप ध्यान देते हैं। चलिए जैसे होता है, फिर वो प्रवचन सुनने के बाद पहाड़गंज जाते, उसके रास्ते में जितने भी मिलने वाले होते उनसे मिलते, पहाड़गंज में साग सब्जी लेते और तब कहीं जाके 8 बजे तक वो वापस घर पहुंचते थे। आज यशोधर जब बिरला मंदिर जा रहे थे तो उनकी नजर किशन दा के 3 बेडरूम वाले क्वार्टर पर पड़ी। अब वहां वहीं 6 मंजिला मकान बन रहा है। उन्हें बहुमंजिली इमारतें अच्छी नहीं लग रही थी। यही कारण था कि उन्हें उनके पद के अनुकूल एंड्रयूजगंज और लक्ष्मी नगर पर D2 टाइप अच्छे क्वार्टर मिलने का ऑफर भी स्वीकार्य नहीं किया।
स्वीकार्य नहीं है और वे यहीं बसे रहना चाहते हैं। जब उनका क्वार्टर टूटने लगा तब उन्होंने शेष क्वार्टर में से एक अपने नाम अलॉट करा लिया। वे किशन दा की स्मृतियों के लिए यही रहना चाहते थे। तो अब यहाँ पर क्या था, जब वो वापस वो जा रहे थे पहाड़गंज, तो रास्ते में एक क्वार्टर पड़ा जो किशन दा का था, उसको देख के वो किशन दा को लिए सोचने लगे। वहां पर अब छह मंजिला इमारत बन रही थी, तो इनको फ्लैट वाली जो संस्कृति है यशोधर बाबू को बिल्कुल पसंद नहीं थी। तो अब क्या था, इसीलिए इन्होंने वहां पर जो एंड्रयूजगंज और लक्ष्मी नगर पे जब इनको डी टू टाइप के यानी कि टू बेडरूम्स के जो फ्लैट्स थे मिल रहे थे, उन्होंने मना कर दिया कि हम नहीं लेंगे। उन्होंने एक क्वार्टर वहीं का अपने नाम करा लिया, बाकी क्वार्टर्स टूट गए, मगर यशोधर बाबू वहीं के एक क्वार्टर में अपना रहने लगे क्योंकि वो वहां से नहीं जाना चाहते थे। पिछले कई वर्षों से यशोधर बाबू का अपनी पत्नी व बच्चों से हर छोटी छोटी बात पर मतभेद होने लगा है। इसी वजह से उन्हें घर जल्दी लौटना अच्छा नहीं लगता था। उनका बड़ा लड़का एक प्रमुख विज्ञापन संस्था में नौकरी पर लग गया था। यशोधर बाबू को यह भी समहाव लगता था क्योंकि यह कंपनी शुरू में ही डेढ़ हजार रुपये प्रति माह वेतन देती थी। उन्हें कुछ गड़बड़ी लगती थी। उनका दूसरा बेटा आईएएस की तैयारी कर रहा था। उनका एलाइड सर्विसेज में ए ना जाना भी उनको अच्छा नहीं लगता था। उनका तीसरा बेटा स्कॉलरशिप लेकर अमेरिका चला गया। तो अब यहाँ पर क्या हुआ अपने परिवार के, उनके पिछले कुछ वर्षों से यशोधर बाबू उनके बच्चों और बीबी के बीच में किसी ना किसी बात पे मतभेद होता था, इसलिए उन्हें घर मतलब हर बात पे जो है ना आर्गुमेंट होना हो जाता था, तो इसलिए वो जल्दी घर नहीं जाते थे। तो इनके तीन बच्चे थे, नहीं सॉरी चार बच्चे थे, तीन लड़के और एक लड़की। जिनका इनका बड़ा लड़का जो है एक वो विज्ञापन कंपनी यानी एडवर्टाइजमेंट कंपनी में काम करता था, तो उसकी वो कंपनी में भी उनको गड़बड़ लगती थी क्योंकि शुरू शुरू में ही उसको डेढ़ हज़ार रुपये मिलते थे, उस समय डेढ़ हज़ार बहुत होते थे, तो उन्हें लगता था कि नहीं कुछ गड़बड़ है कंपनी में। उनका दूसरा बेटा आईएएस की तैयारी कर रहा था, तो उन्हें ये नहीं लगता था कि सिविल सर्विसेज भी उनको पसंद नहीं थी, तो वो उनको ये भी नहीं लग, सही लगता था कि आईएएस बने, मतलब बिल्कुल किसी भी तरीके से उन्हें अच्छा नहीं लगता था। तो उनका तीसरा बेटा जो है वो पढ़ाई करने जो करके वो विदेश जाकर बस चुका था, यानी कहाँ अमेरिका चला गया था। उनकी एकमात्र बेटी शादी से इनकार करती थी, साथ ही वह डॉक्टरी की उच्चतम शिक्षा के लिए अमेरिका जाने की धमकी भी देती थी। वे अपने बच्चों की तरक्की से खुश हैं, परंतु उनके साथ सामंजस्य नहीं बैठा पाते। और चौथी थी उनकी एक बेटी जो शादी करने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी और डॉक्टरी करने के लिए वो अमेरिका जाना चाहती थी। हमेशा जब कुछ बोला जाए शादी करने के लिए तो बोले हम अमेरिका चले जाएंगे। तो यशोधर बाबू अपने बच्चों की तरक्की से खुश तो थे, लेकिन जो उनके विचारधारा थी उनसे वो सामंजस्य किसी भी हाल में नहीं बैठा पा रहे थे। यशोधर पंत की पत्नी संस्कारों से आधुनिक नहीं, परंतु बच्चों के दबाव में वह मॉडर्न बन गई थी। वो भी जो है मॉडर्न नहीं थी, लेकिन बच्चों के दबाव के कारण वो धीरे धीरे उनमें मॉडर्नशिप आने लगी थी।
शादी के समय भी उसे संयुक्त परिवार का दबाव झेलना पड़ा था। यशोधर ने उसे आचार व्यवहार के बंधनों में रखा। अब वह बच्चों का पक्ष लेती तथा खुद भी अपनी सहूलियत के हिसाब से यशोधर की बातें मानने की बात कहती। यशोधर ने शायला सालियान बुढ़िया, चटाई का लहंगा या बूढ़े मुंह मुहास लोग करें तमाशे कहकर उसके विरोध का मजाक उड़ाते हैं, परंतु वे खुद ही तमाशा बनकर रह गए हैं। किशन दा के क्वार्टर के सामने खड़े होकर वे सोचते हैं कि वे शादी ना करके पूरा जीवन समाज को समर्पित कर देते तो अच्छा होता। अब इधर क्या था, इनकी पत्नी के बारे में बताया गया कि इनकी पत्नी जो है वो ज्यादा आधुनिक नहीं थी, लेकिन तब भी बच्चों के साथ रह रह के थोड़ा मॉडर्न होती जा रही थी। वो शुरू से जो है संयुक्त परिवार में रही थी। यशोधर बाबू ने भी उनको बहुत ज्यादा दबा के रखा था। तो अब क्या हुआ था, अब वो उनकी बातें, यशोधर जी की बातें अपनी सहूलियत के हिसाब से मानती थी, बच्चों का पक्ष लेती थी। तो जो है इनको तरह तरह के नामों से यशोधर बाबू चढ़ाते थे, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था उनको। तो यहाँ पर अब क्या था, किशन दा के घर के सामने खड़े होकर ये सोच रहे थे अगर शादी ना वो करते और अपने सारा समय अगर ये जो है अपना बिता देते क्या नाम समाज की सेवा में तो ज़्यादा अच्छा रहता। क्यों? क्योंकि किशन दा ने भी शादी नहीं करी थी, तो वो भी समाज सेवा करते रहे। तो इन्होंने बोला कि अगर मैं भी शादी नहीं करता तो शायद ज़्यादा अच्छा रहता, आज की इन परिस्थितियों से मैं बच गया होता। यशोधर ने सोचा कि किशन दा का बुढ़ापा कभी सुखी नहीं रहा। उनके तमाम साथियों ने मकान ले लिए। रिटायरमेंट के बाद किसी ने भी उन्हें अपने पास रहने की पेशकश नहीं की। स्वयं यशोधर भी यह पेशकश नहीं कर पाए क्योंकि वे शादीशुदा थे। अब किशन दा ने शादी नहीं करी थी, भाई रिटायरमेंट के बाद तो सरकारी क्वार्टर छोड़ना पड़ता है, तो यही हुआ। तो क्वार्टर छोड़ने से पहले उनके जितने मित्र थे, भाई रिटायरमेंट से पहले होता है ना, भाई रिटायरमेंट में सरकारी क्वार्टर छोड़ेंगे तो उससे पहले हम अपना घर बनवा लें, तो सभी ने यही किया था, अपने घर बनवा लिए। मगर किशन दा ने अपना घर नहीं बनवाया। जब रिटायर हो गए तो किसी ने भी, किसी भी उनके मित्र ने अपने पास रहने की पेशकश नहीं करी। यहाँ तक कि यशोधर बाबू भी नहीं कर पाए क्योंकि वो शादीशुदा थे। भाई शादीशुदा थे, घर में सभी लोग थे, कहाँ ला कर रखते, तो इसलिए वो भी उन्होंने भी पेशकश नहीं करी। किशन दा कुछ समय किराए के मकान में रहे और फिर अपने गांव लौट गए। साल भर बाद उनकी मृत्यु हो गई। उन्हें कोई बीमारी भी नहीं हुई। यशोधर को इसका कारण भी पता नहीं। वे किशन दा की यह बात याद रखते थे कि जिम्मेदारी पड़ने पर हर व्यक्ति समझदार हो जाता है। अब किशन दा जब रिटायर रिटायर हुए तो कुछ दिन तो किराए के मकान में यहीं दिल्ली में रहे, फिर गांव चले गए और गांव में साल भर बाद की उनकी मृत्यु हो गई। मृत्यु का क्या कारण था कोई नहीं जानता, उनको कोई बीमारी नहीं थी, कुछ नहीं था। लेकिन किशन दा जो हर एक बात बोलते थे वो यशोधर बाबू को एकदम पत्थर की लकीर होती थी, वही बातें मानते थे। उन्होंने यही चीज लाइन में बोली थी कि जब व्यक्ति के ऊपर जिम्मेदारी पड़ती है तो वो सब कुछ सीख जाता है, समझदार हो जाता है।
वे मन ही मन ये स्वीकार करते थे कि दुनियादारी में उनके बीबी बच्चे अधिक सुलझे हुए हैं, परंतु वे अपने सिद्धांत नहीं छोड़ सकते। मतलब ये अपने सिद्धांतों पे चल रहे थे इसलिए जरा जरा सी बातों पे उलझ जाते थे, मगर उनके बच्चे क्या थे, वो सुलझे हुए थे, हर परिस्थिति के साथ एडजस्टमेंट करते हुए, सुलझाते हुए आगे बढ़ते रहते थे। वे मकान भी नहीं लेंगे, उन्होंने ये भी सोचा, अभी वो सरकारी क्वार्टर में रह रहे थे, भाई जॉब कर रहे थे सरकारी क्वार्टर में रह रहे थे, तो उन्होंने भी क्या मकान नहीं लेने की ठाली की, जैसे किशन दा ने नहीं लिया वैसे हम भी मकान नहीं लेंगे। किशन दा कहते थे कि मूर्ख लोग मकान बनवाते हैं, सयाने उसमें रहते हैं। अब किशन, इसमें भी किशन दा की बात ये याद करते हैं कि मतलब मूर्ख लोग मकान बनवाते हैं और सयाने लोग रहते हैं। रिटायरमेंट होने पर गांव के पुश्तैनी घर चले जाओ, वे इस बात को आज भी सही मानते हैं। उन्हें पता है कि गांव का पुश्तैनी घर टूट फूट चुका है, साथ उस पर अनेक लोगों का हक है। उन्हें लगता है कि रिटायरमेंट से पहले कोई लड़का सरकारी नौकरी में आ जाएगा और क्वार्टर उनके पास रहेगा। ऐसा ना होने पर क्या होगा, इसका जवाब उनके पास नहीं है। तो ये तो इन्होंने सोच लिया कि हम भी, जैसे किशन दा ने अपना मकान नहीं बनवाया, हम भी नहीं बनवाएंगे, क्योंकि मैं मूर्ख साबित हो जाऊंगा, मकान बनवाऊंगा, सयानी अर्थात मेरे बच्चे जो हैं उसमें ऐश करेंगे। तो यहाँ पर उन्होंने ये बोला कि जब तक मैं हूं यहाँ हूं, फिर गांव के मकान में जाके रह लूंगा। लेकिन गांव का मकान भी टूट फूट चुका है, उसमें तमाम लोगों का हक है, सब कुछ है। अब उसमें भी सामंजस्य है कि वहां पे भी जाके रह पाएंगे कि नहीं रह पाएंगे। और दूसरा ये भी ये भी सोच रहे हैं कि हो सकता है तब तक मेरे लड़कों में से किसी की सरकारी नौकरी लग जाए तो मैं भी जो है ना, मुझे ये क्वार्टर मेरे पास ही आ जाएगा और हम आराम से रहेंगे। और अगर मान लो सरकारी नौकरी ना लगी तब क्या होगा, तो इस चीज का जवाब यशोधर बाबू के पास में नहीं है कि क्या होगा। बिरला मंदिर के प्रवचनों में उनका मन नहीं लगा। उम्र ढलने के साथ किशन दा की तरह रोज मंदिर जाने, संध्या पूजन करने और गीता प्रेस गोरखपुर की किताबें पढ़ने का यत्न करने लगे। आज उनका मन नहीं लगा तो जैसे जैसे किशन दा करते थे वैसे वैसे करने लगे, संध्या अर्चना करते, रोज मंदिर जाते, गीता प्रेस की जो गोरखपुर की किताबें थी वो पढ़ते। फिर मन के विरोध को भी वे अपने तर्कों के से खत्म कर देते थे। मन में जो भी विरोध आता उनमें वो अपने ही तर्क लगा देते कि ऐसा नहीं है वैसा नहीं है, और उनको खत्म कर दिया करते थे। गीता के पाठ में जनार्दन शब्द सुनने से उन्हें अपने जीजा जनार्दन जोशी की याद आई। उनकी चिट्ठी से पता चला कि वे बीमार हैं। यशोधर बाबू अहमदाबाद जाना चाहते थे, परंतु पत्नी व बच्चे उनका विरोध करते हैं। यशोधर खुशी गम के हर मौके पर रिश्तेदारों के यहाँ जाना जरूरी समझते हैं तथा बच्चों को भी वैसा बनाने की इच्छा रखते हैं, किंतु उस दिन हद हो गई जिस दिन कमाऊ बेटे ने यह कह दिया कि आपको बुआ को भेजने के लिए पैसे मैं नहीं दूंगा।
अब क्या हुआ, जब वो गीता पाठ कर रहे थे तो उसमें जनार्दन शब्द आया, तो उन्हें जनार्दन शब्द से अपने जीजा की याद आ गई, अपने बहन के हस्बैंड की याद आ गई, उनका नाम भी जनार्दन था। याद आया कि उनकी पत्र आया था कि वो बीमार है, तो वो हर बार उनको पैसे भेजते थे। इनका मानना था कि सुख दुख कुछ भी हो परिवार वालों के साथ बांटना चाहिए, हमें जाना चाहिए, मिलना चाहिए। लेकिन ये इनके बीवी बच्चों को पसंद नहीं था। कारण ये था कि भाई ये तो मिलना चाहते थे पर वो लोग नहीं आते थे, आप हर बार हम ही जाते रहें जाते रहें, कभी उन लोगों को भी तो हाथ बढ़ाना चाहिए, ऐसा नहीं होता था। ये सिर्फ यशोधर बाबू करते रहते थे और कोई इनके साथ नहीं देता था, इसलिए इनके बीवी बच्चे इस चीज के खिलाफ थे। अब उन्होंने बस ये चीज हर बार वो चाहते थे कि पैसा भेजा जाए, तो उस दिन तो बहुत हद हो गई, लड़के ने बोल दिया कि बुआ को भेजने के लिए पैसे मेरे पास, मैं आपको पैसे नहीं दूंगा उनको भेजने के लिए। उसने सीधे मना कर दिया। जब मना कर दिया तो भाई यशोधर बाबू को भी बहुत बुरा लगा कि आज मेरा लड़का मुझसे ऐसे बोल रहा है। यशोधर की पत्नी का कहना है कि उन्होंने बचपन में कुछ नहीं देखा। मां के मरने के बाद विधवा बुआ ने यशोधर का पालन पोषण किया। मैट्रिक पास करके दिल्ली में किशनदा के पास रहे। वे भी कुंवारे थे तथा उन्हें भी कुछ नहीं पता था, अतः वे नए परिवर्तनों से वाकिफ नहीं थे। उन्हें धार्मिक प्रवचन सुनते हुए भी पारिवारिक चिंतन में डूबा रहना अच्छा नहीं लगा। ध्यान लगाने का कार्य रिटायरमेंट के बाद ठीक रहता है। अब यहाँ पर क्या है, यशोधर की जो पत्नी थी उनका मानना था कि यहाँ पर उन्होंने अपने बचपन में कुछ नहीं देखा, बहुत पहले में उनके माता पिता गुजर गए, तो वो अपनी बुआ के साथ रहते थे, पालन पोषण हुआ, फिर जब थोड़े बड़े हुए तो दिल्ली चले आए, किशनदा के साथ रहने लगे। किशनदा अभी कुमारे थे तो उन्हें क्या परिवार की पता कि कैसे परिवार चलता है, क्या चलता है, क्या नहीं चलता है। तो उनकी पत्नी का जब उनको नहीं पता था तो आपको ये सब चीजें, आप उनको फॉलो करते हैं, भाई उनको भी तो, जिनको फॉलो कर रहे हैं उन्हें भी तो सब चीजें पता होनी चाहिए, तो उनको ही कुछ नहीं पता था तो आप कैसे चीजों को जान पाएंगे। तो यहाँ पर अब ये सब चीजें सोच ही रहे थे, धार्मिक प्रवचन सारे चल रहे थे, उसमें इनका मन नहीं लगा तो वो अपना उठ के जाने लगे। अब उन्होंने यही चीज सोचा कि जब मन ना लगे तो ये अब रिटायरमेंट के बाद ही ये सब चीजें ठीक हैं, अब वो वहां से चलना ही उन्होंने उचित समझा। इस तरह तमाम बातें यशोधर बाबू पैदाइशी बुजुर्गवार हैं क्यों ना और के हील वे में कहा करते हैं तथा समहाउ की ही तरह सी लगन की हस्ती हंस देते हैं। तो अब उन्होंने यहाँ पर क्या बोला, वो सोच रहे थे कि प्रवचन चल रहा था सब कुछ, लेकिन तब भी वो सोचते हैं कि कैसे चीजों के साथ एडजस्टमेंट हो, तो उनके होते ना हम समहाउ इम्प्रॉपर, यानी कि वहां पर अनिर्णय की स्थिति में वो आके उस चीज को छोड़ देते हैं और मुस्कुराते हुए आगे चल देते हैं कि चलो अब नहीं हो रहा निर्णय, कोई बात नहीं, मगर इसमें हम इतना सर खपाएं कोई इतनी बड़ी बात नहीं।
जब तक किशनदा दिल्ली में रहे तब तक यशोधर बाबू ने उनके एक पट शिष्य और उत्साही कार्यकर्ता की भूमिका पूरी निष्ठा से निभाई। मतलब जब तक किशनदाल रहे तब तक यशोधर बाबू उनके साथ ही एक शिष्य की तरह लगे रहे। उनके जाने के बाद घर में होली मनाना, रामलीला के लिए क्वार्टर का एक कमरा देना, जनेऊ पुन्नू के दिन सब कुमाइयों को जनेऊ बदलने के लिए घर बुलाना आदि कार्य वे पत्नी व बच्चों के विरोध के बावजूद करते थे। तो जो कार्य किशनदा करते थे, अब भाई कुंवारे थे, अपने घर में सबको बुला लेते थे, अब वो यहाँ पे भी करते थे। होली मनाना, उनको रामलीला के लिए अपने कर, अपने ही क्वार्टर का एक कमरा दे देते थे वो। जनेऊ पुन्नू कुमाइयों का एक जनेऊ बदलने का एक उत्सव होता है, उस दिन सभी कुमाइयों को घर बुला लेते, घर बच्चे और बीबी सब विरोध करते लेकिन तब भी वो न मानते और ये सारे कार्य वो किया करते थे। वे यह भी चाहते हैं कि बच्चे उनसे सलाह लें, परंतु बच्चे उन्हें सदैव उपेक्षित करते। प्रवचन सुनने के बाद यशोधर बाबू सब्जी मंडी गए। वे चाहते थे कि उनके लड़के घर का सामान खुद लाएं, परंतु उनकी आपस में लड़ाई से उन्होंने इस विषय को उठाना ही बंद कर दिया। बच्चे चाहते थे कि वे इन कामों के लिए नौकर रख लें। यशोधर को यही समहाउ इम्प्रॉपर मालूम होता था कि उनका बेटा अपना वेतन उन्हें दे। अब यहाँ पर क्या चीज थी, वो सोच रहे थे ये सारी चीजें, उन्हें प्रवचन में मन नहीं लगा, उठे और पहाड़गंज के लिए निकल लिए सब्जी लेने के लिए। तो अब इनका वो जो सब्जी, अब यशोधर बाबू ये चाहते थे कि ये घर पे सब्जी वगैरह लाना, ये सारा कार्य जो है उनके बच्चे करें, लेकिन बच्चों को ये लगता था कि भाई इस काम के लिए क्यों नहीं आप एक नौकर रख लेते हैं। लेकिन यशोधर बाबू को समहाउ ये भी सही नहीं लगता, समहाउ इम्प्रॉपर मतलब उन्हें ये इन सब कामों के लिए नौकर रखना बिल्कुल पसंद नहीं था। उन्हें ये भी नहीं लगता था कि भाई उनका लड़का जो ना उनको वेतन मिलता है वो उनको दे दिया करे, वो भी नहीं करता था, वो अपना वेतन अपने पास रखता था। क्या यार अगर वो वेतन नहीं दे सकता तो भाई ज्वाइंट अकाउंट खोल ले, है ना, क्या वह ज्वाइंट अकाउंट नहीं खोल सकता था? उनके ऊपर वह हर काम अपने पैसे को करने की धौंस देता। घर में वह तमाम परिवर्तन अपने पैसों से कर रहा है, वह हर चीज पर अपना हक समझता है। तो अकाउंट नहीं खोल रहा है, चीजें कुछ नहीं है, और घर में भी वो तमाम चीजें वो अपनी परिवर्तन अपनी चीजों से ला रहा है और साथ में अपने पैसों की धौस भी देता रहता है। तो ये सब चीजें उनको कहीं ना कहीं नापसंद आ रही हैं कि मैं मुझे ये सब चीजें अच्छी नहीं लगती हैं। भाई पैसा आप कमा रहे हो, सब कुछ है, या तो आप बड़ों को दे दो, आप अपने पैसे की धौंस अपने ही पैसे से घर में सामान ला रहे हो, तो ये सब चीजें उनको कहीं ना कहीं बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी। सब्जी लेकर वे अपने क्वार्टर पहुंचे, वहां एक तख्ती पर लिखा था वाईडी पंत। तो अब सब्जी वगैरह लेकर रात में आठ बजे तक वो अपने क्वार्टर के पास पहुंचे, तो वहां नेम प्लेट होती है ना, तो वहां पर लिखा होता वाईडी पंत, यशोधर बा यशोधर पंत, है ना, तो यशोधर बाबू को ना यशोधर पंत, वाईडी पंत।
उन्हें पहले गलत जगह आने का धोखा हुआ। उन्हें लगा कि नहीं भाई, मैं लगता है गलत जगह आ गया। कारण क्या था इसका? घर के बाहर एक कार थी, कुछ स्कूटर मोटरसाइकिलें थी तथा लोग विदा ले रहे थे। बाहर बरामदे में रंगीन कागजों की झालरें व गुब्बारे लटक रहे थे। उन्होंने अपने बेटे को कार में बैठे किसी साहब से हाथ मिलाते देखा। उनकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। उन्होंने अपनी पत्नी व बेटी को बरामदे में खड़े देखा जो मेमसाबों को विदा कर रही थी। लड़की ने जीन्स व बगैर बाह का टॉप पहने हुई थी। पत्नी ने होठों पर लाली व बालों में खिजाब लगाया हुआ था। यशोधर को यह सब समहाउ इम्प्रॉपर लगता था। अब जब वो घर पहुंचे तो देखा उन्होंने कि क्या कहते हैं, वहां पे उनका घर पूरा सजा हुआ है, जैसे एक पार्टी का डेकोरेशन होता है, सब सजा है। उनका बेटा कार में किसी को विदा कर रहा है और उनकी जो बेटी और पत्नी है वो किन्हीं दो मेमसान मेमसाबों को विदा कर रही है। पत्नी बेटी ने जीन्स पहनी है और बिना यानी कट स्लिप टॉप पहना हुआ है। पत्नी ने बालों में डाई लगाई हुई है और होठों होठ पे उसने लाली लगाई हुई। ये सब चीजें उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी, क्योंकि ये आधुनिकता की निशानी उनको लगती थी और ये इनको बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी। यशोधर चुपचाप घर पहुंचे तो बड़े बेटे ने देर से आने का का उल्हाना दिया। मतलब अब देर से पहुंचे थे। अब यहाँ पे घर में एक पार्टी चल रही थी, पार्टी थी उनके सिल्वर वैडिंग की पार्टी, और उस पार्टी की खबर इनके इन्हीं को नहीं थी और वो अब तो अपने प्रॉपर रूटीन में आते हुए रात में आठ बजे पहुंचे। देर से पहुंचे तो उनके बेटे ने उनको बोला, आप इतनी देर से क्यों आए बब्बा? यशोधर ने शर्मीली सी हंसी हंसते हुए पूछ पूछा कि हम लोगों के यहाँ सिल्वर वैडिंग कब से होने लगी? तो उन्होंने बोला कि भाई, तो उन्होंने वही पूछा कि भाई हमारे यहाँ सिल्वर वैडिंग कब से, क्योंकि उन्हें ये सब चीज़ें पसंद नहीं थी और उनके घर में कभी आज से पहले इस तरीके की पार्टीज नहीं हुई थी। तो उन्होंने बोला कि हमारे घर में ऐसे कब से जो है पार्टीज होने लगी। यशोधर के दूर के भांजे ने कहा, जब से तुम्हारा बेटा डेढ़ हजार महीने कमाने लगा है तब से। अब उसने भी तंज कशा यशोधर बाबू के, उनका भांजे ने, कि जब से आपका बेटा, बड़ा बेटा डेढ़ हजार रुपए महीने कमाने लगा तब से आपकी सिल्वर वैडिंग मनने लगी। यशोधर को अपनी सिल्वर वैडिंग की यह पार्टी भी अच्छी नहीं लगी। उन्हें यह मलाल था कि सुबह ऑफिस जाते समय तक किसी ने उनसे इस आयोजन की चर्चा नहीं की थी। उनके पुत्र भूषण ने जब अपने मित्रों सहयोगियों से यशोधर बाबू का परिचय कराया तो उस समय उन्होंने प्रयास किया कि भले ही वे संस्कारी कुमाई हैं तथापि विलायती रीति रिवाज से भी अच्छी तरह परिचित होने का एहसास कराएं। अब क्या है, जो घर में ये पार्टी रखी गई उन्हें अच्छा नहीं लगा, क्योंकि जब सुबह वो घर से निकल रहे थे तो किसी ने भी इस बारे में उन्हें नहीं बताया था। अब उनका जो छोटा बेटा था भूषण, उसने अपने मित्रों वगैरह से, बॉस वगैरह से उनको मिलाया, तो वहां पर माना कि वो पुराने कुमाई कुमाऊं थे, लेकिन उन्होंने यहाँ पर ये चीज जो परिचय के दौरान होता है, हेलो how are you, ये एक अंग्रेजी के माध्यम से उन्होंने व्यक्त करने की कोशिश करी कि नहीं, हम भी इन तरीकों से मिल लेते हैं आपसे।
बच्चों के आग्रह पर यशोधर बाबू अपनी शादी की सालगिरह का केक काटने के स्थान पर जाकर खड़े हो गए। अब उन्हें ये सब चीजें नहीं पसंद थी, केक काटना भी उन्हें बिल्कुल नहीं पसंद था, लेकिन तब भी बच्चे आग्रह करते हैं तो वो उस जगह जहां कर खड़े हो जाते हैं जहां केक काटा जाना है। फिर बेटी के कहने पर उन्होंने केक काटा, जबकि उन्होंने some somehow I don't like all this, परंतु उन्होंने केक नहीं खाया क्योंकि इसमें अंडा होता है। उन्होंने बेटी ने आग्रह किया केक तो केक तो काट दिया, लेकिन उन्होंने साथ में ये बोल दिया somehow I don't like it, यानी मुझे ये सब चीजें बिल्कुल भी पसंद नहीं है। काट तो दिया मगर केक खाने से मना कर दिया क्योंकि उसमें अंडा होता है। अधिक आग्रह पर उन्होंने संध्या ना करने का बहाना किया तथा पूजा पर चले गए। जब बहुत सबने उन्हें बहुत ज्यादा इंसिस्ट किया तो उन्होंने बोला कि अभी मैंने संध्या पूजन नहीं किया है इसलिए मैं कुछ नहीं खा सकता, और यह कहकर वो संध्या पूजन के लिए चले जाते हैं। आज उन्होंने पूजा में देर लगाई ताकि अधिकतर मेहमान चले जाएं। यहां भी उन्हें किशनदा दिखाई दिए। उन्होंने पूछा कि जो हुआ होगा से आप कैसे मर गए। किशनदा कह रहे थे कि भाऊ सभी जन इसी जो हुआ होगा से मरते हैं, चाहे वह गृहस्थ हो या ब्रह्मचारी, अमीर हो या अमीर गरीब, शुरू और आखिर में सब अकेले ही रहते हैं। अब आज वो संध्या पूजन में जान के ज्यादा वक्त लगा रहे थे ताकि जितने मेहमान हैं चले जाएं, उनको पार्टी में वापस ना जाना पड़े। अब वहां वो संध्या पूजन में बैठे हैं तो वहां पे भी वो किशन दास से ही मुखातिब हैं, बोल रहे हैं कि आपके साथ जो हुआ होगा ऐसा क्या हुआ कि आप मृत्यु को प्राप्त हो गए। तो किशन दा उनके ख्यालों में ही जवाब देते हैं कि भाई सभी जो हुआ होगा से ही मरते हैं, चाहे अमीर हो गरीब हो कुछ भी हो, सब ऐसे मरते हैं। जब आते हैं तब अकेले होते हैं और जब इस दुनिया से जाते हैं तब अकेले ही होते हैं। यशोधर को लगता है कि किशनदा आज भी उनका मार्गदर्शन करने में सक्षम है और यह बताने में भी कि मेरे बीबी बच्चे जो हुआ जो कुछ भी कर रहे हैं उनके विषय में मेरा रवैया क्या होना चाहिए। किशनदा अकेलेपन का राग अलाप रहे थे। उनका मानना था कि यह सब माया है, जो भूषण आज इतना उछल रहा है वह किसी वह भी किसी दिन इतना ही अकेला और असहाय अनुभव करेगा जितना कि आज तू कर रहा है। अब यशोधर बाबू का मानना था कि माना किशनदा इस दुनिया में नहीं है, लेकिन आज भी कहीं ना कहीं उनका मार्गदर्शन वो कर ही रहे हैं। यहाँ पे उनके बच्चों बीबी जो भी उनका साथ व्यवहार करते उसके लिए भी वो हमेशा उन्हीं से सलाह लिया करते। और इधर जो है यशोद किशनदा अपना राग अलाप रहे थे। उनका कहना था कि ये जो भूषण आज इतने सारे मित्रों इतने सबके साथ जो ये उछल कूद कर रहा है, एक दिन ऐसा ही वक्त आएगा जैसे आज तुम अकेले हो वैसे वो भूषण भी एक दिन ऐसे ही अकेला होगा। इस बीच यशोधर की पत्नी ने वहां आकर झिड़कते हुए पूछा कि आज पूजा में ही बैठे रहोगे? भाई बहुत देर लगा रहे थे, मेहमान थे, सब पूछ रहे थे, तो उन्होंने यही पूछा कि आज क्या पूरा दिन पूजा में ही बैठे रहना है जितना समय बचा है।
मेहमानों के जाने की बात सुनकर वो लाल गमछे में ही बैठक में चले आए। अब क्या था, जो उनकी बीवी ने बताया कि हाँ अधिकतर मेहमान चले गए, घर वाले ही बचे हैं, तो वो लाल गमछा ओढ़े जो पूजा कर रहे थे वो गमछा पहने पहने वो बैठक यानी कि ड्राइंग रूम में चले आते हैं। अब ये इनके बच्चों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। बच्चे इस परंपरा के सख्त खिलाफ थे। उनकी बेटी इस बात पर बहुत झल्लाई, टेबल पर रखे प्रेजेंट खोलने की बात करी। मतलब गमछा पहन के आने की जो पद्धति ड्राइंग रूम में थी वो उनको बिल्कुल पसंद नहीं आई। बेटी भी बहुत गुस्साई कि किस तरीके से बाबा आप यहाँ पर चले आए, गमछा पहन के चले आए। अच्छा, ये बातें हुई। उधर फिर जो सब आए थे वो प्रेजेंट लेकर आए थे, तो बोला गया भाई आप प्रेजेंट खोलिए, आपकी सिल्वर वेडिंग का है तो प्रेजेंट खोलिए। भूषण उनको खोलता है कि यह ऊनी ड्रेस गाउन है, तो उसमें एक सबसे बड़ा प्रेजेंट होता है जो भूषण उनके लिए लाया होता है, वो यशोधर बाबू को देता है और बोलता है कि ये एक ऊनी ड्रेस गाउन है, यानी कि सुबह सुबह जो ऊनी एक पूरा गाउन पहना जाता है वो है। सुबह दूध लाने का समय आप फटा हुआ पुलोवर पहनकर जाते हैं, वह बुरा लगता है। बेटी पिता का पैजामा कुर्ता उठा लाई और इसे पहनकर गाउन पहने। बच्चे के आग्रह पर वे गाउन पहन लेते हैं। अब क्या है कि वो बोलते हैं कि आप सुबह जो है फटा पुलोवर पहन के जाते हैं, हम लोग को बिल्कुल पसंद नहीं आता, आप कल से ये पहन के जाइएगा। तो बेटी जल्दी से दौड़ के कुर्ता पजामा ले आती कि कुर्ता पजामा पहनिए और उस पर गाउन पहन के हम लोग को दिखाइए। तो बच्चों के आग्रह पे वो पहन कर दिखाते हैं। अब दिखाते तो हैं लेकिन इनकी आंखों में नमी आ जाती है। उनकी आंखों की कोर में जरा सी नमक नमी चमक गई। यह कहना कठिन है कि उनको भूषण की यह बात चुभ गई कि आप इसे पहनकर दूध लेना जाया करें, वह स्वयं दूध लाने की बात नहीं करता। ये कहना कठिन है कि उनकी आंखों में वो नमी क्यों चमकी। वो उसके लाए प्रेजेंट से खुश थे या वो ये इसलिए दुखी थे कि भूषण ने उनके लिए गाउन तो लाया मगर ये नहीं बोला कि आप मत लेने जाइएगा दूध, मैं दूध लेने चला जाऊंगा। अर्थात घर की जिम्मेदारियां बच्चे नहीं उठा रहे थे, इस बात से वो दुखी थे। तो इस तरीके से इस कहानी का यहाँ पर अंत हुआ। तो हमने देखा कि किस तरीके से जो है पुरानी पीढ़ी और नई पीढ़ियों के बीच द्वंद्व चल रहा है, दोनों की विचारधाराओं को लेकर द्वंद्व चल रहा है। बच्चे जिम्मेदारियां नहीं उठा रहे, वो अपने में व्यस्त हैं। सब चीजें जो हैं आपके सामने मनोहर श्याम जोशी ने हमारे लिए रखी, तो ये हमें कहीं ना कहीं तक देती हैं कि हम अपनी तरफ से जो कर सकते हैं हमें करना चाहिए, ताकि हम बड़े बुजुर्गों की बातों को समझ सकें, क्योंकि उनका इस उम्र में बदलना बहुत मुश्किल होता है, मगर हम अगर थोड़ा सा उनको समझना शुरू कर दें तो शायद चीजें बहुत आसान हो जाती हैं। तो ये कहानी यही खत्म हुई। यशोधर बाबू की पत्नी समय के साथ ढल सकने में सफल होती है, लेकिन यशोधर बाबू सफल रहते हैं, असफल रहते हैं, ऐसा क्यों? उन्होंने क्या किया, वो अपने बच्चे जिस तरीके से आधुनिकता को अपना रहे थे वो उसके साथ अपनाते चले गए, मगर यशोधर बाबू जो पिछली उनकी जो चीजें थी उन्हीं में वो बंधे रहे। वो आधुनिक चीजें, मॉडर्न चीजों में समय के साथ भाई परिवर्तन चाहते हैं, मगर यशोधर बाबू नहीं बदल सके।
अब इसका क्या कारण है, ये इसमें आप सभी के मत अलग अलग होंगे, तो उनको आप ध्यान में रखते हुए कैसे लिखेंगे ये देखिए। यशोधर बाबू बचपन से ही माता पिता के देहांत हो जाने की वजह से जिम्मेदारियों के बोझ से लद गए थे। वे सदैव पुराने ख्यालों वाले लोगों के बीच रहे, पले बढ़े, अतः वे उन परंपराओं को चाहकर भी नहीं छोड़ पाए। यानी कि वो शुरू से ही मतलब पुराने ख्यालात, जिम्मेदारी वाले लोगों के साथ रहे, तो वो क्या हुआ, वो संस्कार उनके अंदर पूरी तरीके से रच बस गए। अब वो चाहकर भी उन चीजों को अपने अंदर से नहीं निकाल पा रहे हैं। यशोधर बाबू अपने आदर्श घोर संस्कारी किशन किशन दास से अधिक प्रभावित थे। मतलब वो सबसे ज्यादा किससे प्रभावित थे, जो उनके अफसर, उनके मित्र थे किशन दास, उनसे बहुत ज्यादा प्रभावित थे। और आधुनिक परिवेश में बदलते हुए जीवन मूल्यों और संस्कारों के विरुद्ध थे, क्योंकि किशन दा इन सब चीजों के विरुद्ध थे तो यशोधर बाबू भी इन सब चीजों के विरुद्ध थे। इसी के चलते परिवार के सदस्यों से उनका मतभेद बना रहता था, जबकि उनकी पत्नी अपने बच्चों के साथ खड़ी दिखाई देती थी। अब चूंकि वो किशन दा की बातों को मानते थे, उनको फॉलो करते थे, अब वो पुराने जमाने के थे, वो नई चीजों के साथ नहीं ढल पाए, उन्होंने शादी नहीं करी, उनके बच्चे नहीं, पत्नी नहीं, तो वो इन सब चीजों को कहाँ समझ पाते। अब यही चीजें उन्होंने खुद ने, यशोधर बाबू ने अपना ली किशन दा की। तो अब यहाँ पर क्या हुआ, इसके चलते बच्चों में और इनमें मतभेद होता था, जबकि इनकी पत्नी जो है वो हमेशा बच्चों के साइड खड़ी रहती थी, बच्चों का साथ, बच्चों के पक्ष लिया करती थी, क्योंकि वो धीरे धीरे उन बच्चों के साथ ढलने लगी थी, मगर यशोधर बाबू नहीं ढल पा रहे थे। विवाह के बाद उन्हें संयुक्त परिवार के कठोर नियमों का निर्वाह करना पड़ा था। अब यहाँ पे उनकी पत्नी के बारे में बता रहे हैं कि जब उनका विवाह हुआ था तो वो संयुक्त परिवार में थे। अब संयुक्त परिवार में बहुत सारे कठोर नियम होते हैं, तो उनकी पत्नी ने उन सारे नियमों को फॉलो किया था, इसीलिए वह अपने बच्चों के आधुनिक दृष्टिकोण से जल्दी प्रभावित हो गई। तो जब उनके लिए बदलाव दिखा तो वो जल्दी ही एक्सेप्ट कर ले गई। वे बेटी के कहे के अनुसार नए कपड़े पहनती और बेटों के किसी मामले में दखल नहीं देती। यशोधर बाबू की पत्नी समय के साथ परिवर्तित होती जाती हैं, लेकिन यशोधर बाबू अभी भी किशन दा के संस्कारों और परंपराओं से चिपके हुए हैं। वे बदलते समय को समझते तो हैं, किंतु पूरे मन से स्वीकार ना कर पाने के कारण असफल रहते हैं। तो यहाँ जो सबसे बड़ा कारण ये था कि जो यशोधर बाबू हैं वो किशन दास से बहुत उनके उनके विचारों से इस कदर बंधे हुए थे कि उनकी कही हर बातों को मानते थे, इसीलिए वो आधुनिकता को अपना नहीं पा रहे थे। अगर इधर इनकी पत्नी, उन्होंने बहुत ही संयुक्त परिवार के कठोर नियम देखे थे, आज जब उन्हें परिवर्तित होने, खुलकर जीने का जब मौका मिला तो उन्होंने उन नियमों को बहुत कायदे से अपनाया, क्योंकि वो सब चीज़ें उनके बच्चों के साथ थी, इसलिए उन्होंने बच्चों के साथ अपनाते हुए सारी चीज़ों को फॉलो किया।
प्रश्न दो, पाठ में जो हुआ होगा वाक्य की आप कितनी अर्थ छवियां खोज सकते हैं या सकती हैं। अब जो हुआ होगा, पाठ में क्या तात्पर्य था कि कोई तर्क वितरणी जैसा था वैसा ही हमने एक्सेप्ट कर लिया, ये बात थी पाठ में, तो ये अर्थ, लेकिन आप इससे क्या क्या अर्थ निकालते हैं ये आपको बताना है। जो हुआ होगा वाक्य पाठ में पहली बार तब आता है जब यशोधर बाबू किशन दा के जाति भाई से उसकी मृत्यु का कारण पूछते हैं। एक भाई जब रिटायर हुए, कुछ दिन किराए के मकान में रहे, फिर गांव में जाके रहे और गांव में रहते हुए एक साल के अंदर ही उनके देहावसान हो गया। तो जब उनके मित्र से, उनके भाई से मिलते हैं तो पूछते हैं कि भाई कैसे खत्म हो गए, तो उनका भाई बोलता जो हुआ होगा सो हुआ होगा, हमें नहीं पता भाई कैसे खत्म हो गए। तो वो पाठ में सबसे पहले ये वाक्य तभी सुनाई देता है। उत्तर में उन्होंने कहा जो हुआ होगा यानी पता नहीं। फिर यशोधर बाबू यही विचार करते हैं कि जिनके बाल बच्चे ही नहीं होते वे व्यक्ति अकेलेपन के कारण स्वस्थ दिखने के बावजूद बीमार हो जाते हैं और एकाकीपन से उनकी मृत्यु हो जाती है। यही कारण हो सकता है कि उन्हें उनकी बिरादरी की घोर उपेक्षा, उदासीनता मिली हो, इस कारण वह दुख से सूख सूख कर मर गए। किशन दा की मृत्यु के सही कारणों का पता नहीं चल सका। बस यशोधर बाबू यही सोचते रहे कि किशन दा की मृत्यु कैसे हुई, जिसका उत्तर किसी के पास नहीं है। तो ये पूरे पाठ में इसके अर्थ की छवि यही थी कि जो हुआ होगा, यानी कि अर्थात किसी को कुछ पता ही नहीं कि क्या हुआ होगा, जो हुआ था उसको वैसे ही एक्सेप्ट कर लिया गया, उसमें कोई छेड़खानी नहीं की। तो पूरे पाठ में यही अर्थ छवियां हम खोज पाए हैं। प्रश्न तीन है, समहाउ इम्प्रॉपर वाक्य का प्रयोग यशोधर बाबू लगभग हर वाक्य के प्रारंभ में तकिया कलाम की तरह करते हैं। इस वाक्य का उनके व्यक्तित्व और कहानी के कथ्य से क्या संबंध है? समहाउ इम्प्रॉपर उनका तकिया कलाम है। मतलब कुछ लोग होते हैं कि कुछ वाक्य को जो है बार बार बोलते हैं, जैसे समझ गए, ठीक है, अच्छा तो हम चलते हैं, ऐसी कुछ अच्छा अच्छा अच्छा, जैसे कई लोग होते हैं जो अपने हर वाक्य में उस शब्द का इस्तेमाल जरूर करते हैं, तो इसको बोलते हैं तकिया कलाम। तो उसी तरीके से यशोधर बाबू का तकिया कलाम था समहाउ इम्प्रॉपर, यानी कि ये कुछ ठीक नहीं है, इम्प्रॉपर ठीक है, समहाउ इम्प्रॉपर है, हम इसमें कोई निर्णय नहीं ले पा रहे हैं, जैसा है ठीक है चल रहा है। तो इस वाक्यांश से आपको यशोधर बाबू के व्यक्तित्व के बारे में क्या पता चलता है और इस कहानी से उनके कथ्य का क्या संबंध है ये बताना है। यशोधर बाबू लगभग हर वाक्य के प्रारंभ में समहाउ इम्प्रॉपर शब्द का प्रयोग तकिया कलाम की तरह करते हैं। उन्हें जो अनुचित लगता है तब अचानक यह वाक्य निकलता है, मतलब जब उन्हें कोई चीज सही नहीं लगती तब ये अचानक ही बाहर आ जाता है।
पाठ में समहाउ इम्प्रॉपर वाक्यांश का प्रयोग निम्नलिखित संदर्भों में हुआ है, कहां कहां पर हुआ है आपको ये बताना है। तो क्या कैसे हुआ? साधा, साधारण पुत्र को असाधारण वेतन मिलने पर। अब उनका जो पत्र, उनका जो पहला बड़ा बेटा था वो विज्ञापन कंपनी में, एडवर्टाइजिंग कंपनी में जो काम करता था, उसको डेढ़ हजार वेतन मिल रहा था, जो उनको बिल्कुल नहीं से लगता था, तो उसके लिए वो बोलते थे समहाउ इम्प्रॉपर, मतलब ये कुछ गड़बड़ है। स्कूटर की सवारी पर, अब वो पैदल आते जाते थे ऑफिस से, अपना बिरला मंदिर पहाड़गंज होते हुए तब घर आते थे, तो उन्हें स्कूटर की सवारी करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, तो ये वो बोलते थे समहाउ इम्प्रॉपर। दफ्तर में सिल्वर वेडिंग, अब दफ्तर में जब सिल्वर वेडिंग का सबको पता चलता है तो बोलते हैं भाई चाय नाश्ता करिए, चलिए यहीं पार्टी मनाते, तो उन्हें वो पार्टी मनाना भी समहाउ इम्प्रॉपर लगता है, उनको अच्छा नहीं लगता है। फिर डीडीए फ्लैट का पैसा ना भरने पर, अब जब वहां जिस सरकारी क्वार्टर में वो रह रहे थे उसको तोड़ा जा रहा था, उसकी जगह इनको फ्लैट्स दिए जा रहे थे, तो इन्होंने वो फ्लैट लेने से मना कर दिए थे, उसके पैसे भी इन्होंने नहीं दिए थे, तो वो समहाउ उनको फ्लैट्स में रहना पसंद नहीं था, इसलिए उनको उन्होंने पैसे नहीं दिए और तभी उन्होंने बोला समहाउ इम्प्रॉपर। फिर खुशहाली में रिश्तेदारों की उपेक्षा करने पर, यानी कि जब हम खुश हैं तो उस समय हम रिश्तेदारों को क्यों नहीं याद करते, ये चीज भी उन्हें एकदम सही नहीं लगती थी। छोटे साले के ओछेपन पे, यानी कि जब वो बोलता है कि क्या कहते हैं आपका जो है, आपके बेटे को जब से वो मिलने लगा है, डेढ़ हजार रुपए वेतन मिलने लगा है, तब से आपकी सिल्वर वेडिंग होने लगी, तो इस तरीके से बोलने पर भी उन्हें ये चीज सही नहीं लगती है। केक काटने की विदेशी परंपरा, उन्हें केक काटना, बर्थडे मनाना, वेडिंग मनाना, ये सब उन्हें विदेशी परंपरा लगती थी, इसीलिए ये सब चीज भी उनको समहाउ इम्प्रॉपर ही लगता था। इन संदर्भों से यह स्पष्ट हो जाता है कि यशोधर बाबू सिद्धांतवादी हैं। यशोधर बाबू आधुनिक परिवेश में बदलते हुए जीवन मूल्यों और संस्कारों के विरुद्ध हैं। वे उन्हें अपनाना नहीं चाहते। इसी आदत के कारण अक्सर परिवार से उनका मनमुटाव बना रहता है और असहजता और अस्वाभाविक स्थिति में यह वाक्यांश उनके मुंह से निकल पड़ता है। मतलब आधुनिकता को अपनाना नहीं चाह रहे और बच्चों से इसी बात में मतभेद होता है, और जब मतभेद होता है, कोई चीज उन्हें ठीक नहीं लगती, तब ये वाक्यांश अपने आप मुंह से निकल आते हैं। आप देखते हैं प्रश्न चार, यशोधर बाबू की कहानी को दिशा देने में किशन दा की महत्वपूर्ण भूमिका रही। आपके जीवन को दिशा देने में किसका महत्वपूर्ण योगदान रहा? अब देखिए, ये जो प्रश्न पूछा गया है, आपके जीवन में हर कोई व्यक्ति अलग, सबके जीवन में अलग-अलग व्यक्ति होता है जो प्रेरणा देता है कि आप ये कार्य करिए, तो वही चीजें होती हैं। आप ये सभी में, आपके परिवार में या आपके मित्रों में या आपके टीचर्स में किसी ने आपको प्रेरणा दी होगी, तो उसके बारे में आप इसमें लिखेंगे। कैसे लिखेंगे ये हम आपको बताते हैं। यशोधर बाबू की कहानी को दिशा, दिशा देने में किशनदा की महत्वपूर्ण भूमिका रही। मेरे जीवन को दिशा देने में मेरी बड़ी बहन की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। वे पढ़ाई लिखाई, खेल कूद सभी में हमेशा आगे रहती।
उन्हें देखकर मुझे भी आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलती थी। वे समय समय पर मुझे मार्गदर्शन भी देती रही तथा मेरी कमजोरियों को दूर करने में मेरी पूरी सहायता करती थी। मतलब उन यहाँ पर हमने बताया कि बड़ी बहन को देखकर, बड़ी बहन हर चीज में बहुत पारंगत थी, तो उनको देखकर हमें भी लगा कि हमें भी चीजें करनी चाहिए। तो आपके जीवन में भी आपने किसी से प्रेरणा ली हो तो उसे भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। प्रश्न पांच, वर्तमान समय में परिवार की संरचना स्वरूप से जुड़े आपके अनुभव इस कहानी में कहाँ तक सामंजस्य बिठा पाते हैं? यानी कि वर्तमान के अभी के समय में जो हमारे परिवार की संरचना, यानी कि हमारा परिवार जैसा है, उसमें जो सब चीजें होती हैं, जितना भी है, वो सब क्या इस कहानी में सामंजस्य बैठाते हैं? अगर बैठाते हैं तो किस हद तक बैठाते हैं, मतलब हमारी कहानी कितने हद तक इनकी कहानी से मिलती जुलती है, जैसा भी है आपको ये चीज पता नहीं है। तो क्या है, इस पाठ के माध्यम से पीढ़ी के अंतराल का मार्मिक चित्रण हुआ है। मतलब दो पीढ़ियों के बीच का जो डिफरेंसेस हैं वो बहुत ही प्यारे ढंग से सामने रखा गया है। आधुनिकता के दौर में यशोधर बाबू परंपरागत मूल्यों को हर हाल में जीवित रखना चाहते हैं। मतलब आधुनिकता आ रही है तो मगर यहाँ पर यशोधर बाबू हर अपनी जो परंपरागत रीतियां हैं उनको हमेशा फॉलो करना चाहते हैं। उनका उसूल पसंद होना दफ्तर एवं घर के लोगों के लिए सिरदर्द बना हुआ है। यशोधर संस्कारों से जुड़ा जुड़ना चाहते हैं और संयुक्त परिवार की संवेदनाओं को अनुभव करते हैं, जबकि उनके बच्चे अपने आप में जीना चाहते हैं, वे पुरानी मान्यताओं को नहीं मानते। तो यहाँ पर क्या है, यशोधर बाबू अपनी जो परंपरागत चीजें उनको फॉलो कर रहे हैं, लेकिन बच्चे क्या है वो आधुनिकता को अपना रहे हैं। इसलिए दोनों पीढ़ियों के बीच में जो अंतर है और इसी के कारण वो मतभेद का कारण भी बनती है। अतः मेरे मत में पुरानी पीढ़ी को कुछ आधुनिक होना होना पड़ेगा और नई पीढ़ी को भी पुरानी परंपराओं और मान्यताओं का ख्याल रखना होगा। ये तभी सामंजस्य संभव है जब दोनों पक्ष एक दूसरे का सम्मान एवं सुख सुविधा का ख्याल रखें। तो यहाँ हमारा मत क्या है, जो पुरानी पीढ़ी है वो थोड़ी सी आधुनिक हो जाए और नई पीढ़ी जो है वो पुरानी मान्यताओं को मान के चले। तो इसी तरीके से दोनों पीढ़ियों में सामंजस्य ठीक तरीके से बैठ सकता है। अब प्रश्न छह हमारे सामने क्या है, निम्नलिखित में से किसे आप कहानी की मूल संवेदना कहेंगे या कहेंगी। अब आपके सामने तीन संवेदनाएं रखी गई हैं, इसमें आप मूल किसको मान रहे हैं इस कहानी में, इस कहानी का मूल क्या है। पहला है हाशिए पर धकेले जाते मानवीय मूल। अब हाशिए मतलब धर्रे पे आप दीजिए, मानवीय मूल है उनको आपने कहीं पीछे ढकेल दिया है, जो हमारी परंपरा के जो मूल है उनको हमने कहीं पीछे ढकेल दिया है। फिर का है पीढ़ी का अंतराल, मतलब दो पीढ़ियों के बीच का अंतराल है, इसका मूल कहानी, इस कहानी का मूल है। फिर गा है हमारा पाश्चात्य संस्कृति का प्रभाव, मतलब पश्चिमी संस्कृति का प्रभाव ज्यादा पड़ रहा है। तो इन तीनों में आप किसे मानते हैं कि ये इस कहानी का मूल है? तो हमारे हिसाब से ये है हमारा पीढ़ी का अंतराल, ये हमारी कहानी का मूल है। तो क्या उसी के हिसाब से हम इसका अब तर्क भी देंगे।
हमने जैसे यहाँ पर दे दिया है खा, पीढ़ी का अंतराल करके हमने इसको लिखा। अब उसमें क्या लिख रहे हैं, आधुनिकता के दौर में यशोधर बाबू परंपरागत मूल्यों को हर हाल में जीवित रखना चाहते हैं। उनका उसूल पसंद होना एवं दफ्तर होना दफ्तर एवं घर दोनों दोनों लोगों के लिए सिरदर्द बना है। यशोधर संस्कारों से जुड़ना चाहते हैं और संयुक्त परिवार की संवेदनाओं को अनुभव करते हैं, जबकि उनके बच्चे अपने आप में जीना चाहते हैं। उन्हें पिता का पुराना रवैया अपनी बेइज्जती लगता है। यशोधर भी नए चलन को स्वीकार नहीं करते हैं और पुरानी पीढ़ी का यह द्वंद्व चलता रहता है। तो यहाँ पर हम ये चीज दिखाएंगे नई और पुरानी पीढ़ी का द्वंद्व जो चल रहा है वो कैसे चल रहा है, ये चीजें हमने इसमें बता दी। सांस्कृतिक सामाजिक संरक्षण के लिए स्वस्थ परंपराओं को की सुरक्षा आवश्यक है। मतलब अब इन्होंने ये तो हमको बता दिया कि दो पीढ़ियों के बीच में द्वंद्व चल रहा है, लेकिन ये ऐसा क्यों हो रहा है? अब देखिए, पुरानी जो चीजें हैं वो हमारी सांस्कृतिक चीजें हैं, तो उसको क्या करना है, उनका संरक्षण करना हमारी परंपराओं के लिए बहुत जरूरी है, ताकि हमारी जो सभ्यता है वो काफी समय तक बनी रहे। अगर हम अपने पुराने मूल्यों को भूल जाएंगे तो आगे हमारी सभ्यता उतनी डेवलप नहीं कर पाएगी ना। हम हमेशा अगर दूसरों की चीजों को एक्सेप्ट करते रहेंगे, भाई हमारा मूल जो हमारी भारतीयता है हमें उसे भी तो अपनाना है, हमारे संस्कार है, हमारी सभ्यता है, उसे भी तो अपना के चलना है। तो वही चीज दिया है, किंतु बदलते समय और परिवेश में इनकी उपेक्षा नहीं की जानी चाहिए। माना कि आप आधुनिकता अपना रहे हैं, लेकिन उसमें हमें अपनी पुरानी मान्यताओं और संस्कृति को नहीं भूलना चाहिए। अतः मेरे मत में पुरानी पीढ़ी को थोड़ा आधुनिक होना पड़ेगा और नई पीढ़ी को को पुरानी मगर स्वस्थ परंपराओं और मान्यताओं का ख्याल रखना होगा, तभी सामंजस्य बैठ सकता है। तो पुरानी पीढ़ी थोड़ी सी आधुनिकता अपना ले और नई पीढ़ी जो है वो क्या करेगी, हमारी जो स्वस्थ परंपराएं, जो अच्छी संस्कृतियां, जो सभ्यताएं हैं, उन्हें अपनाते हुए आगे चले। तो ये सामंजस्य को हम कहीं हद तक बैठा पाएंगे। प्रश्न सात है हमारा, अपने घर और विद्यालय के आसपास हो रहे उन बदलावों के बारे में लिखिए जो सुविधाजनक और आधुनिक होते हुए भी बुजुर्गों को अच्छे नहीं लगते। अच्छा ना लगने के क्या कारण है? अब क्या है, जैसे जैसे समय बदल रहा है बहुत सी चीजें बदल रही हैं, मगर हमारे बुजुर्गों को वो बदलाव हैं तो अच्छे, लेकिन वो हमारे बुजुर्गों को पसंद नहीं आते। अब चाहे वो हमारे घर में हो, हमारे आसपास हो, हमारे स्कूल में हो, जो कुछ भी चीजें हों, आपके घर में कोई ना कोई बुजुर्ग होगा, आप उनसे बात करते होंगे तो उनसे चीजें पता चलती होंगी कि उन्हें क्या चीजें नहीं पसंद आ रही इस आधुनिकता में। मगर वो बदलाव अच्छे हैं लेकिन उनको पसंद नहीं आ रहे। भाई बहुत से बदलाव उन्हें बहुत से बदलाव नहीं पसंद आ रहे, लेकिन आपको उन बदलावों को लिखना है जो अच्छे हैं लेकिन उनको पसंद नहीं आ रहे हैं। तो इन सब पे आपके जवाब अलग-अलग होंगे, लेकिन आपको हम एक आइडिया दे रहे हैं कि आप इनके उत्तर लिखेंगे कैसे। हमारे घर व विद्यालय के आसपास निम्नलिखित बदलाव हो रहे हैं जिन्हें बुजुर्ग पसंद नहीं करते, जैसे घर से विद्यालय जाने के लिए साइकिल एवं मोटर का इस्तेमाल करना। उनका मानना है कि पैदल जाइए, स्वस्थ रहिए।
तो आप ज़्यादा अच्छे से कार्य कर पाएंगे। लड़कियां लड़कों का एक साथ पढ़ना और मिलना जुलना ये उनको बिल्कुल पसंद नहीं आता। युवा लड़कों और लड़कियों द्वारा अंग प्रदर्शन करना, मतलब छोटे छोटे कपड़े पहनना, ये सब चीजें करना उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। देर रात पार्टियां करना ये उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं आता। दिन भर कंप्यूटर, इंटरनेट व मोबाइल का इस्तेमाल करना ये भी हमारे बुजुर्गों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है। बुजुर्गों को यह सब अच्छा नहीं लगता क्योंकि जब वे युवा थे उस समय संचार के साधनों की कमी थी। संयुक्त पारिवारिक पृष्ठभूमि के कारण वे युवावस्था में अपनी भावनाओं को काबू में रखते थे और अधिक जिम्मेदार होते थे। आधुनिक परिवेश में युवा बड़े बूढ़ों के साथ बहुत कम समय बिताया करते, इसलिए सोच एवं दृष्टिकोण में अधिक अंतर आ गया। युवा पीढ़ी की यही नई सोच बुजुर्गों को अच्छी नहीं लगती। कहने का मतलब यह है कि बदलाव आया है, मगर इन बदलावों को उनके लिए हम अच्छा बना सकते हैं। बनिस्पत नई पीढ़ी युवाओं, जो युवा हैं वो बुजुर्गों के साथ थोड़ा समय व्यतीत करें। व्यतीत करने से उन्हें अच्छा भी महसूस लगेगा और वो हमारी चीज़ों को समझ भी पाएंगे। तो इस तरह से वो क्या होगा कि वो हमारी इस जो सोच है, जो बदलाव है, उनको एक्सेप्ट कर पाएंगे और समझ पाएंगे कि ये सब क्यों हो रहा है। अब प्रश्न आठ है हमारे सामने, क्या यशोधर बाबू के बारे में आपकी क्या धारणा बनती है? दिए गए तीन कथनों में से आप किसके समर्थन में हैं? अपने अनुभवों और सोच के आधार पर उनके लिए तर्क दीजिए। अब क्या है, इस पूरे पाठ को पढ़ने के बाद यशोधर बाबू के बारे में हमारी क्या राय बन रही है हमको ये बताना है। तो जो भी राय बन रही है उसके लिए हमारे सामने तीन पॉइंट्स दिए गए हैं, उसमें से हमें बता उन्हीं को उन्हीं के आधार पे हमें अपनी राय व्यक्त करनी है। क्या है, यशोधर बाबू के विचार पूरी तरह से पुराने हैं और वे सहानुभूति के पात्र नहीं हैं। दूसरा है, यशोधर बाबू में एक तरह का द्वंद्व है जिसके कारण नया उन्हें कभी-कभी खींचता तो है पर पुराना छोड़ता नहीं, इसलिए उन्हें सहानुभूति के साथ देखने की जरूरत है। मतलब अब यहाँ पर क्या बता रहे हैं कि वो आधुनिकता उन्हें खींचती है मगर पुरानी परंपराओं को वो छोड़ नहीं पा रहे, इसलिए उन्हें हमें उनके साथ सहानुभूति रखनी चाहिए। तीसरा क्या दिया है, यशोधर बाबू एक आदर्श व्यक्तित्व है और नई पीढ़ी द्वारा उनके विचारों का अपनाना ही उचित है। तो अब क्या है, वो एक अच्छे व्यक्ति है और नई पीढ़ी को उनका विचार अपनाना चाहिए। तो इन तीनों में से आपको कौन सा सही लगता है? हमारे विचार से तो ये खा वाला एकदम सही बैठता है इनकी विचारधारा के हिसाब से, जो हमने पूरा पाठ पढ़ा है वैसा व्यक्तित्व हमें ही लगते हैं। क्या है, यशोधर बाबू में एक तरह का द्वंद्व है जिसके कारण नया उन्हें कभी-कभी खींचता तो है पर पुराना छोड़ता नहीं।
इसलिए उन्हें सहानुभूति के साथ देखने की जरूरत है। मतलब जो कुछ है, मतलब वो अपनाना तो चाह रहे हैं मगर जो उनकी पुरानी परंपराएं हैं वो उसे छोड़ नहीं पा रहे हैं। यशोधर बाबू जैसे लोग साधारणतः किसी न किसी से प्रभावित होते हैं। जैसे यशोधर बाबू किशनदास से थे, ये परंपरागत ढर्रे पर चलना पसंद करते हैं। मतलब जो परंपराएं चलती पहले से चली आ रही है उसी परम ढर्रे पर वो चलना चाहते हैं, वो बदलाव नहीं चाहते तथा बदलाव पसंद नहीं करते, अतः समय के साथ ढलने में असफल होते हैं। अब वो जो पुराने ढर्रे में चलते हैं तो क्या होता है, जब समय बदल रहा है तो वो अपने आप को उसके हिसाब से बदल नहीं पाते हैं। मेरे दादाजी भी पुराने विचारों से प्रभावित हैं, उन्हें भी नई चीजें अपनाने में तकलीफ होती है, इस कारण वे हमसे दुखी रहते हैं और हमें भी दुख होता है। इसलिए मैं उनसे अनुनय विनय करके धीरे धीरे उनकी आवश्यकता से परिचित कराना चाहता हूं ताकि वे भी लाभान्वित हो सकें। मतलब आधुनिकता से आप धीरे धीरे अपने बुजुर्गों को परिचित कराइए, एकदम से मत थोपिए। जब आप धीरे धीरे परिचित कराएंगे उन्हें भी लगेगा कि नहीं, हम ये चीजें हम अपना के काफी फायदा महसूस कर सकते हैं, तो इस तरीके से उन्हें भी बहुत लाभ होगा। इस तरीके से इस पाठ के सभी प्रश्नोत्तरों को खत्म किया। वो है सिल्वर वैडिंग कहानी के लेखक कौन है। ये जो हम पढ़ रहे हैं चैप्टर सिल्वर वैडिंग, इसके लेखक कौन है, किसने इसको लिखा है? प्रेमचंद, मनोहर श्याम जोशी, आनंद यादव या ओम थानवी। तो जो ये हम पाठ पढ़ने जा रहे हैं इसके लेखक हैं मनोहर श्याम जोशी जी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू हमारा क्या है? कहानी सिल्वर वैडिंग में किशन दा की मृत्यु के संदर्भ में जो हुआ होगा से कहानीकार का क्या तात्पर्य है? किशन दा की मृत्यु हो जाती है और जब उनके रिश्तेदारों से पूछा जाता है कि क्या हुआ तो वो बोलते हैं जो हुआ होगा। अब ये जो जो हुआ होगा जो कहानीकार यानी कि हमारे लेखक ने जो लिखा है, ये क्यों लिखा है, क्या कारण है कि ऐसा लिखा उन्होंने? तो उस पे चार ऑप्शन दिए हैं, देखते हैं क्या सही है। लेखक मृत्यु से बहुत दुखी है इसलिए उन्होंने ऐसा लिखा। लेखक को मृत्यु का कारण पता है इसलिए उन्होंने लिखा। लेखक को मृत्यु के कारण से अपरिचित है यानी कि लेखक मृत्यु का कारण नहीं जानते हैं। लेखक को मृत्यु से कोई अंतर नहीं पड़ता है। तो अब जो हुआ होगा सो ऐसा क्यों बोला गया है? क्योंकि हमारे जो लेखक हैं वो मृत्यु के कारण से अपरिचित हैं, यानी कि मृत्यु का क्या कारण रहा ये बात लेखक नहीं जानते हैं, इसीलिए इस बारे में उन्होंने जिस वक्तव्य का इस्तेमाल किया वो था जो हुआ होगा।
अब है question number three. Question number three क्या है? दफ्तर की घड़ी में कितने समय होने पर यशोधर जी कर्मचारियों की सुस्ती पर कटाक्ष करते हैं? अब ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन क्या है, दफ्तर की घड़ी में कितना समय बचा होने पर यशोधर जी कर्मचारियों की सुस्ती पर जो है वो कटाक्ष करते हैं। कितना बजा हुआ था उस समय? पांच बजकर पच्चीस मिनट पर, चार बजने पर, पांच बजने पर या चार बजकर तीस मिनट पर। तो उस समय क्या था, घड़ी में जो समय बजा था वो था पांच बजकर पच्चीस मिनट पर यशोधर जी जो है वो कर्मचारियों की सुस्ती पर कटाक्ष करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, यशोधर बाबू का विवाह कब हुआ था? भाई उनके विवाह की तो सिल्वर वेडिंग मनाई जा रही है भाई, तो अब उनका विवाह हुआ कब था? 26 फरवरी 1947, सॉरी 6 फरवरी 1947, 6 फरवरी 1946, 5 फरवरी 1947, 6 फरवरी 1945। तो जो इसमें बताया गया है वो है 6 फरवरी 1947 को जो है वो यशोधर बाबू का विवाह हुआ था। अब है question number five. Question number five है, यशोधर बाबू बच्चों की तरक्की से खुश होते हुए समहाउ इम्प्रॉपर क्या अनुभव करते हैं? अब वो खुश हैं तो समहाउ इम्प्रॉपर तब भी उन्हें कोई चीज ठीक नहीं लगती, तो वो खुश होते हुए क्या महसूस कर रहे हैं, क्या चीज है जो महसूस करते हैं? वह खुशहाली भी कैसी जो अपनों में परायापन पैदा करे। कहने का मतलब क्या है कि वो खुश थे लेकिन तब भी उन्हें कुछ चीजें उन खुश तरक्की में अच्छी नहीं लगती थी। तो वो तरक्की में जो अच्छी नहीं लगती थी वो क्या थी? वह खुशहाली जिसमें वो अपने आप अपने जो अपने लोग होते हैं उनमें परायापन आ जाए। अपने बच्चों द्वारा गरीब रिश्तेदारों की उपेक्षा उन्हें नहीं जचती थी। साधारण पुत्र को असाधारण वेतन मिल देने वाली नौकरी समझ नहीं आती थी। उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर ये ऊपर वाले सभी कारण जो हैं वो उनको ऐसे लगते थे कि वो खुश होकर भी नाखुश रहते थे। तरक्की से खुश थे लेकिन उस तरक्की से जो चीजें पीछे छूट रही थी वो उनको अप्रसन्न कर देती थी। और वो छूटने वाली चीजें क्या थी? अपनों के बीच परायापन, रिश्तेदारों से दूरी और छोटी सी नौकरी में ही इतना ज्यादा वेतन, ये सब चीजें उन्हें अप्रसन्न कर देती थी। तो यहाँ पर ये उपर्युक्त सभी कारण हैं।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। यशोधर बाबू की पत्नी उनसे नाराज क्यों रहती थी? क्या बात थी कि वो पत्नी उनसे बहुत ज्यादा नाराज रहती थी? विवाह के पश्चात संयुक्त परिवार में रहने के कारण, विवाह के पश्चात बंदिशों के कारण, नवविवाहिता होने पर पुराने नियम लागू होने के कारण, उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पर ये सभी कारण थे जिससे उनकी पत्नी उनसे नाराज रहती थी कि जब वो नई नई शादी करके आई थी तो वो संयुक्त परिवार में थी, जबकि उनके और जितने भाई थे यशोधर बाबू के वो सब अलग-अलग रहने लगे थे, तो इसलिए उनको संयुक्त परिवार में कठिनाइयां झेलनी पड़ी जो काफी समय तक वो झेलती रही। बंदिशें बहुत ज्यादा थी और जो नवविवाहिता यानी कि उनकी जो पत्नी थी जब नई नई शादी करके आई थी तो उनके ऊपर बहुत ही कड़े नियम लागू कर दिए गए थे जो बहुत ही पुरानी मान्यताओं के थे। तो ये सभी चीजें जो हैं उनको नागवार गुजरती थी, जिससे वो अभी तक यशोधर बाबू से नाराज थी। क्वेश्चन नंबर सेवन, आप सिल्वर वैडिंग कहानी की मूल संवेदना किसे कहेंगे? जो सिल्वर वैडिंग हमने कहानी जो हमने पढ़ी है इसकी मूल संवेदना क्या है? हाशिए पर धकेले जाते मानवीय मूल्य, यानी कि हम तरक्की के पे जो है ना, तरक्की चढ़ तो रहे हैं लेकिन इस पे हमारे जो मानवीय मूल्य हैं, जो हमारे जीवन का आधार है, वो कहीं ना कहीं पीछे छूटते जा रहे हैं। पीढ़ी का अंतराल यानी कि जनरेशन गैप जिन्हें बोलते हैं। पाश्चात्य संस्कृति का प्रभाव यानी कि जो पश्चिमी संस्कृति है वो हम पे बहुत हावी हो रही है और हम अपनी भारतीय संस्कृति कहीं भूलते जा रहे हैं। उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो जो हमने ये कहानी पढ़ी है सिल्वर वैडिंग, इसमें हम ये देखेंगे कि इसमें पीढ़ी का अंतराल है। यशोधर बाबू और उनके बच्चों के बीच में नहीं बनती, तो वो जो जनरेशन गैप है वो दोनों एक दूसरे अगर बढ़ना चाहें, यशोधर बाबू थोड़ा आगे बढ़ जाएं, बच्चे थोड़ा पीछे आ जाएं, तो शायद वो गैप कहीं ना कहीं मिट जाए। लेकिन यहाँ पर दोनों अपनी जगह पर अड़े हुए हैं और क्या है वो कहीं से भी कहीं समझौता नहीं करना चाहते। इसीलिए इस कहानी में हमने पीढ़ी का अंतराल अर्थात जनरेशन गैप को देखा है। क्वेश्चन नंबर एट, दिल्ली में यशोधर ने किसके घर पर शरण ली थी? जब दिल्ली आए थे वो, उनके पास नौकरी नहीं थी, तो वो किसके घर पर आकर शरण उनको मिली थी? किशन दा के, कृष्ण कुमार के, श्यामलाल के या राम कुमार के? तो जब वो दिल्ली आए थे तो उन्हें किशन दा के यहाँ जो है शरण मिली थी। क्वेश्चन नंबर नाइन, यशोधर बाबू को अपने पर गर्व और प्रसन्नता का बोध कब होता था? जब उन्हें अपने आप पर बहुत ही प्राउड फील होता था और बहुत ज्यादा खुश भी महसूस करते थे, ऐसा उनके साथ कब होता था?
जब लोग उनके बच्चों की उन्नति को देखकर उनसे ईर्ष्या करते थे, यानी कि अरे इनके बच्चे इतने, हमारे बच्चे कर ही नहीं पाए, ईर्ष्या करना मतलब जेलसी फील करना जो होता था वो होता था तब। जब भूषण उन्हें सिल्वर वेडिंग का उपहार देता है, सिल्वर वेडिंग का जब गिफ्ट देता है तब वो खुश होते हैं। जब वो ऑफिस से मंदिर जाते हैं तब, या उपर्युक्त सभी। तो उन्हें गर्व और प्रसन्नता का बोध कब होता था? जब लोग उनके बच्चों की उन्नति को देखकर उनसे ईर्ष्या करते थे तब उन्हें जो है कब हुआ, जब बहुत ही ज्यादा कहते हैं ना, बहुत ही खुश महसूस करने लगते थे। माना कि वो इस उन्नति से खुश नहीं थे, कहीं ना कहीं अप्रसन्न थे, लेकिन तब भी बहुत ज्यादा खुश हो जाया करते थे उस समय पर वो। क्वेश्चन नंबर टेन, टेन क्या है? दफ्तर से आते समय यशोधर बाबू प्रतिदिन कहाँ जाते थे? वो कौन सी जगह थी जहां वो रोज जाना पसंद करते थे? पार्क, श्याम मंदिर, बिरला मंदिर या विद्यालय। तो वो दफ्तर से आते समय कहाँ जाते थे? बिरला मंदिर। डेली वो बिरला मंदिर जाया करते थे। क्वेश्चन नंबर इलेवन, यशोधर बाबू कैसे व्यक्ति थे? वो मतलब उनका जो हम लोग को व्यक्तित्व निकल के आता है पूरी कहानी के बाद, वो कैसा है? मर्यादित, संस्कार प्रिय, बुरे या का और खा सही है। तो यहां पर हम देखेंगे कि वो मर्यादित हैं और संस्कार प्रिय हैं, जो संस्कार उनके अंदर पड़े। तो यहां पर ये दोनों सही हैं, इसलिए हम यहां पर क्या देंगे? का और खा दोनों ही सही हैं। क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व, किशन दा की किस परंपरा को यशोधर ने जीवंत रखा है? मतलब किशन दा की कौन सी ऐसी परंपरा थी जो उन्होंने अभी तक उसको फॉलो करते आ रहे। किशन दा नहीं रहे, बहुत टाइम हो गया, लेकिन तब भी जो है यशोधर जी उसको फॉलो कर रहे हैं। घर में होली मनाना, जन्मदिन मनाना, शादी की वर्षगांठ मनाना या भोज का आयोजन करना। तो क्या था जो परंपरा थी वो था घर में होली मनाना, जिसको वो आज भी फॉलो करते चले आ रहे थे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यशोधर बाबू के बड़े लड़के का क्या नाम था? जो उनका सबसे बड़ा लड़का उसका क्या नाम था? जतिन, मोहन, भूषण या योगेश। तो उनके सबसे बड़े लड़के का नाम था भूषण। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भूषण कहाँ नौकरी करने लगा था? वो कहां पर नौकरी कर रहा था? विद्यालय में, सरकारी दफ्तर में, विज्ञापन संस्था में या अस्पताल सॉरी अस्पताल में। तो यहां पर क्या था, वो एक विज्ञापन संस्था में नौकरी कर रहा था, एडवर्टाइजमेंट कंपनी में वो जॉब करने लगा था।
क्वेश्चन नंबर 15, मां की मृत्यु के पश्चात यशोधर पंत को किसके पास रहना, किसके पास रहे थे वो? उनकी माँ, जब वो काफी छोटे थे यशोधर जी, तो उनकी माँ का देहांत हो गया था। अब देखभाल के लिए कोई नहीं था, तो उनको कहाँ पे रहना पड़ा था? चाची, बुआ, भाभी या दादी के यहाँ? तो उनको रहना पड़ा था अपनी बुआ के यहाँ। वो अपनी बुआ के यहाँ रहने लगे थे अपनी माता के देहांत के पश्चात। क्वेश्चन नंबर 16, जनार्दन शब्द सुनकर यशोधर पंत को किसकी याद आई थी? जनार्दन शब्द जब उन्होंने सुना था तो उन्हें किसकी याद आई थी? किशन दा की, भूषण की, अपने बहनोई जनार्दन जोशी की या चड्ढा की? तो उनको याद आई थी अपने बहनोई जनार्दन जोशी की, क्योंकि काफी टाइम से जो है उनसे नहीं मुलाकात हुई थी और लास्ट टाइम पता चला था कि उनकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी, तो वो उनसे मिलने जाना चाहते थे। तो जनार्दन शब्द चुनकर उन्हें अपनी बहनोई जनार्दन की या, जनार्दन जोशी की याद आई थी। अब है क्वेश्चन नंबर 17। 17 में क्या है? यशोधर बाबू के अनुसार कैसी विचारधारा संस्कारों और मर्यादों को समाप्त कर देती है? कैसी विचारधारा? परंपरागत विचारधारा, पाश्चात्य विचारधारा, आधुनिक विचारधारा, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो जो विचारधारा हमारी मर्यादा और संस्कृति, हमारे संस्कारों को समाप्त कर देती है, वो है पाश्चात्य विचारधारा, क्योंकि वो पश्चिमी सभ्यता को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे। पाश्चात्य विचारधारा मतलब पश्चिमी सभ्यता, मतलब जो आधुनिक आजकल हम लोग पश्चिम से जो रेख देख कर अपना रहे हैं, रहना, खाना पीना, कपड़े पहनना, खान पान, सब कुछ हमारा पश्चिमी सभ्यता जैसा जो होता जा रहा है, वो उन सब चीजों को समझकर यशोधर बाबू बोलते थे कि हमारे संस्कार और मर्यादा कहीं ना कहीं खत्म होने, उनको नुकसान पहुंच रहा है। क्वेश्चन नंबर 18, हम लोगों के यहाँ सिल्वर वेडिंग कब से होने लगी? यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? जब शाम को वो यशोधर बाबूजी घर पहुंचे तो वहां एक पार्टी चल रही थी। तो अब पार्टी में जब घुसे तो हुआ भाई कर लिया। उसके बाद जब उन्होंने बाहर ही चुपचाप खड़े हो गए, धीरे से पूछा किस क्या हो रहा है, मैं सिल्वर वेडिंग में, तो तब उन्होंने यशोधर बाबूजी ने तब ये कथन बोला था कि हमारे यहाँ सिल्वर वेडिंग का जश्न कब से होने लगा। तो ये कथन किसका था? यशोधर बाबू का कथन था। अब है क्वेश्चन नंबर 19, किशन दा की परंपराओं को जीवित रखने की कोशिश में यशोधर बाबू ने किसको नाराज किया? यानी कि वो किशन दा से बहुत ज्यादा इंस्पायर थे, उनकी कही हर बातों को, करने वाली हर बातों को वो मानते थे।
तो उनकी बातों को मानने के चक्कर में वो किसको नाराज कर दिया करते थे? उनके द्वारा चलाई गई परंपराओं, चीजों को जो फॉलो कर रहे थे, उसकी वजह से कौन उनसे नाराज हो गया था? गिरीश को, अपनी पत्नी को, अपने बच्चों को, पत्नी और बच्चों दोनों को। तो उन किशन दा की जो बातों को फॉलो करते करते क्या हुआ था, उन्होंने अपनी पत्नी और बच्चों दोनों को ही बहुत ज्यादा नाराज कर दिया था, जिसकी वजह से सभी उनसे खफा रहते। हर बात में वो किशन दा किशन दा करते थे, जिससे उनके बच्चे और पत्नी बहुत ही ज्यादा नाराज हो जाते थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, पाठ में जो हुआ होगा वाक्य का संबंध किसकी मृत्यु से है? जो हुआ होगा किसकी मृत्यु से संबंधित है? किशन दा की, भूषण की, यशोधर बाबू की या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो पाठ में जो हुआ होगा वो किशन दा की मृत्यु से संबंधित है। ये क्यों संबंधित है? क्योंकि उनकी मृत्यु किस कारण से हुई ये कोई नहीं जानता, और जब उनसे पूछा जाता, किसी से पूछा जाता, उनके रिश्तेदारों से पूछा जाता, तो वो बोल देते कि जो हुआ होगा। तो ये वाक्य उनकी मृत्यु से संबंधित है। अब है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, मूर्ख लोग घर बनवाते हैं, सयाने उसमें रहते हैं, ये कथन किसका है? यानी कि जो बेवकूफ होते हैं वो घर बनवाते हैं और बाद में घर उनमें घर में रहते हैं। तो ये बात किसने बोली थी? यशोधर बाबू ने, भूषण ने, किशन दा ने या उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो ये बात बोली थी किशन दा ने। किशन दा ने भी अपनी लाइफ में कोई घर नहीं बनाया, सरकारी मकान में रहते रहे और जब रिटायर हुए तो उनको भाई उन्होंने शादी भी नहीं करी थी तो कहाँ रहते, फिर वो अपने गांव गांव चले गए थे। और यही बात वो बोलते रहे कि मतलब जो क्या मूर्ख होते हैं घर बनवाते हैं और सयाने रहते हैं। तो इसी को फॉलो करते हुए जो है वो यशोधर बाबू ने भी अभी तक सरकारी क्वार्टर में रह रहे थे और कोई भी नया घर अपने लिए नहीं खरीदा था। अब है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, यशोधर बाबू के जीवन में कौन सी तीन बातें महत्वपूर्ण हैं? क्या चीजें हैं जो उनकी तीन उनके जीवन में सबसे महत्वपूर्ण हैं? माता पिता के संस्कार, गुरुजनों की शिक्षा, साहित्य के साथ जुड़ाव, उपर्युक्त सभी। अब जैसा कि उन्होंने तीन बातें पूछी हैं तो जाहिर सी बात है ये तीनों ही बातें उनके लिए जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है। माता पिता के संस्कार, गुरुजनों की शिक्षा, साहित्य के साथ जुड़ाव। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे? उपर्युक्त सभी। अब देखिए इसमें कोई एक बात भी पूछी जा सकती है जहां पर एक ऑप्शन आएगा और बाकी ऑप्शंस चेंज कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर हम तीनों ऑप्शन आपके लिए ले आए हैं जो सही है। हो सकता है एग्जाम में आपके लिए ऑप्शंस बदल जाएं, तो आपको सही ऑप्शन तीनों पता है तो याद रखिएगा। और अगर आपके ऑप्शन आपके एग्जाम में बदल भी जाते हैं तो आपको आंसर्स पता रहेंगे, तो आप उनमें सही आंसर लगा लेंगे।
अब है क्वेश्चन नंबर 23, तुम्हारी ये बाबा आदम के जमाने की बातें मेरे बच्चे नहीं मानते तो इनमें उनका कोई कसूर नहीं, ये कथन किसका है? ये कथन किसने बोला था? यशोधर बाबू का, भूषण का, किशन दा का या यशोधर बाबू की पत्नी का? तो ये कथन यशोधर बाबू की पत्नी का है, जो यशोधर बाबू से ही ये सारी बातें बोल रही हैं नाराज होते हुए। क्वेश्चन नंबर 24, यशोधर बाबू की पत्नी और बच्चों को उनके घर में किए जाने वाले आयोजनों पर कौन सी चीजें सख्त नापसंद थीं? यानी कि जो आयोजन करते थे वो क्या पसंद नहीं आती थी? वक्त की बर्बादी, खर्च और होने वाला शोर, विभिन्न लोगों का घर आना या अन्य। तो जो उन्हें नहीं पसंद आता था वो था बहुत तरह तरह यानी विभिन्न प्रकार के लोगों का घर आना उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आता था। क्वेश्चन नंबर 25, यशोधर बाबू अपने जीजा जी का हाल चाल पूछने के लिए कहाँ जाना चाहते थे? उनके जो जीजा जी थे जनार्दन जी, वो बीमार थे, तो वो किस शहर में रहते थे जहां पर वो जाना चाहते थे यशोधर बाबू उनसे मिलने के लिए? अहमदाबाद, हैदराबाद, बनारस या इलाहाबाद। तो जनार्दन जी कहाँ रहते थे? अहमदाबाद में। जनार्दन जी मतलब यशोधर बाबू के जीजा जी रहते थे अहमदाबाद में। क्वेश्चन नंबर 26, किशन दास सुबह सैर से लौटते वक्त यशोधर बाबू के घर में झांकते हुए क्या कहते थे? जब किशन दास सुबह मॉर्निंग वॉक पे जाते थे और लौटते थे तो यशोधर बाबू के घर आते थे और घर आकर जो है झांकते हुए क्या बोलते थे? हेल्दी वेल्दी एंड वाइज, सुप्रभात, यशोधर बाबू, इनमें से कोई नहीं। तो वो बोलते थे हेल्दी वेल्दी एंड वाइज, ये एवरी मॉर्निंग वो बोला करते थे। क्वेश्चन नंबर 27, यशोधर बाबू अपनी पत्नी को क्या कह के उसका मजाक उड़ाते थे? भाई वो थोड़ा आधुनिक हो गई थी, यशोधर बाबू की जो पत्नी है वो थोड़ा आधुनिक रहन सहन, पहनावा, ये सब चीजें पहनने करने लगी थी, तो ये सब चीजें यशोधर बाबू को पसंद नहीं थी। तो जब वो करती थी ये सारी चीजें रहन पहनावा पहनती थी, तब यशोधर बाबू उन्हें किन किन नामों से चिढ़ाते थे? क्या था वो? सान्याल की बुढ़िया, चटाई का लहंगा, बूढ़ी मुंह मुहास, मुहासे, लोग करें तमाशे, उपर्युक्त सभी। तो इन सभी नामों से जो है बात कह कहकर यशोधर बाबू अपनी पत्नी को चिढ़ाया करते थे।
क्वेश्चन नंबर 28। अब यहाँ पर एक निष्कर्ष कथन है, मतलब अब आपके सामने एक कथन रखा गया है, उसके ऑप्शंस भी दे दिए गए हैं। अब आप जिस चीज से सहमत हैं आपको उस पर निशान लगाना है। तो कैसे है ये देखिए, यहाँ पर यशोधर बाबू अपने बच्चों की तरक्की होने पर ज्यादा खुश नहीं थे। कारण, ज्यादा अब उनकी तरक्की जो उन, उन्होंने सब तरक्की कर ली थी उससे वो ज्यादा खुश नहीं थे। लेकिन इस खुश ना भाई, हर इंसान अपने बच्चों की तरक्की से खुश होता है, लेकिन वो खुश नहीं थे। इसके क्या कारण थे? अब दो कारण दिए हैं। पहला कारण है बच्चे आधुनिक रहन सहन में रहते थे। दूसरा, बच्चे पीढ़ीगत अंतराल के कारण वे सभी जीवन मूल्य भुला चुके थे, यानी कि जनरेशन गैप के कारण जो हमारी संस्कृति, भारतीय संस्कृति की जो मूल्य हैं वो धीरे-धीरे कहीं ना कहीं भुलाते जा रहे थे। तो ये दो कारण आपके सामने रखे गए। अब आपको क्या पूछा गया है, दिए गए कथन के सही को सही को नीचे दिए गए विकल्प के आधार पर चुनिए। अब दोनों में से आपको जो सही लगता है उसी के हिसाब से विकल्प दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? आप पहले कारण से सहमत हैं, आप दूसरे कारण से सहमत हैं, या आपको लगता है कि दोनों ही कारण सही हैं जिसके कारण वो अप्रसन्न रहते थे तरक्की से, या आपको कोई नहीं, इनमें से कोई भी कारण नहीं है। तो यहां पर हम क्या कहेंगे कि जो यशोधर बाबू हैं वो दोनों ही कारण से अप्रसन्न रहते थे, कि ये दोनों ही कारण थे कि तरक्की होने के बावजूद भी उनसे काफी खफा रहते थे। अब है क्वेश्चन नंबर 29। यशोधर बाबू किन लोगों को देखकर समहाउ इनप्रॉपर कहकर अपनी भावनाएं व्यक्त करते थे? वो हर बार में somehow improper, somehow improper बोलते थे, तो वो कैसे व्यक्तियों को देखते थे कि तब ये बातें बोलते थे? आधुनिक विचारधारा वाले लोगों को देखते थे, प्राचीन विचारधारा वाले लोगों को देखते थे, परंपरागत विचारधारा वाले लोगों को देखते थे, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्या होता था, जब वो आधुनिक विचारधारा यानी कि पाश्चात्य विचारधारा, पश्चिमी सभ्यता की विचारधारा रखने वाले लोगों को देखते थे, उनके रहन सहन को देखते थे, बर्ताव को देखते थे, तब वो समहाउ इनप्रॉपर जैसे शब्द का इस्तेमाल करते थे। अब है क्वेश्चन नंबर थर्टी। थर्टी में क्या है, किशन दा की तरह यशोधर बाबू अपने घर में क्या-क्या मनाते थे? किशन दा भी बहुत सारे त्योहार मनाते थे, उसी तरीके से उनको फॉलो करते हुए यशोधर बाबू भी अपने घर में मनाते थे। तो वो त्योहार कौन से थे जिन्हें वो दोनों अपने घर में मनाया करते थे? होली का उत्सव, जनेऊ पन्यू, रामलीला या उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर उपयुक्त उपर्युक्त सभी जो हैं ये त्योहार दोनों ही यानी कि किशन दा भी और यशोधर बाबू भी अपने घरों में मनाया करते थे।
तो अब है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 31। यशोधर बाबू अपने बच्चे, बच्चों तथा पत्नी से क्या चाहते थे? वो क्या चीज चाहते थे अपने बच्चों से, अपनी पत्नी से, कि जिससे वो खुश हो सकें? पैसा, सम्मान, परंपराओं का पालन या मुक्ति। तो वो चाहते थे सम्मान, कि हमको सभी लोग सम्मान दें, हमारी बातों को भी माने, तो जिससे वो खुश रह सके। अब है क्वेश्चन नंबर 32। 32 में क्या है? सिल्वर वैडिंग कहानी के कथानायक का नाम क्या है? यानी कि आपका हीरो, इस पूरी का जो पूरी कहानी है वो किसके ऊपर केंद्रित है? यशोधर बाबू, भूषण, किशनदा या चड्डा? तो बात किसके किसके ऊपर केंद्रित है? यशोधर बाबू जो हैं वो हमारे कथानायक हैं, यानी कि हमारी कहानी के हीरो हैं, जिसपे वो कहानी पूरी केंद्रित है। क्वेश्चन नंबर 33, सॉरी, यशोधर बाबू सर्वप्रथम किस पद पर नियुक्त हुए थे? जब वो दिल्ली आए उसके बाद वो किस पद पर नियुक्त हुए थे? बॉय सर्विस, क्लर्क, सहायक क्लर्क या सेक्शन ऑफिसर। तो वो जो नियुक्त हुए थे वो थे बॉय सर्विस पर, क्योंकि उनको जो है सर्विस करना एक बॉय के तौर पर इधर उधर लोगों को सामान देने के जो जॉब मिली थी। अब है क्वेश्चन नंबर 34, यशोधर बाबू का पूरा नाम क्या है? उनका पूरा, हम यशोधर बाबू यशोधर बाबू देख रहे हैं, लेकिन उनका फुल नेम क्या है? Yashodhar Babu, A D Pant, Y D Pant या ओ डी पंत? तो उनका पूरा नाम है वाई डी पंत। उनको जो उनका पूरा नाम बोला जाता है Y D Pant. Question number 35, ये दफ्तर के बाबुओं को अपनी सिल्वर वैडिंग के लिए यशोधर बाबू ने कुल कितने रुपए दिए? मतलब टोटल उन्होंने कितने रुपए दिए? तो वह उनको दो बार पैसे दिए थे, ध्यान रखिएगा आप जब पढ़ेंगे। पहली बार उन्होंने 20 रुपए दिए थे, फिर उसके बाद उन्होंने बोला इतने में क्या होगा, तो बाद में फिर उन्होंने 10 रुपए दिए थे। तो टोटल उन्होंने कितने दिए थे? 30 रुपए उन्होंने दिए थे। क्वेश्चन नंबर 36, लेखक ने यशोधर बाबू को किशन दा का कौन सा पुत्र कहा है? यशोधर बाबू ने, यह ध्यान रखिएगा, यशोधर लेखक ने लेखक ने यशोधर बाबू को किशन दा का कौन सा पुत्र बोला है? अब इसको समझिए, लेखक बात को बोल रहे हैं। लेखक ने बोला कि यशोधर बाबू पुत्र हैं और पिता कौन है? किशन दा। तो अब किस तरीके के पुत्र हैं वो? मानस पुत्र, दत्तक पुत्र, नाजायज पुत्र या सिर्फ पुत्र? तो उन्होंने पुत्र बोला है मानस पुत्र। लेखक ने यशोधर बाबू को जो है किशनदा का मानस पुत्र बोला है।
क्वेश्चन नंबर 37, यशोधर बाबू मूलतः कहाँ के रहने वाले थे? वो कहाँ के रहने वाले थे? दिल्ली के, आगरा के, कुमायूं के या मेरठ के? तो यशोधर बाबू मूलतः कुमायूं के रहने वाले थे, वहां से फिर वो दिल्ली आ गए थे। क्वेश्चन नंबर 38, किशनदा यशोधर को क्या कहकर बुलाते थे? जब वो थे तो उनको क्या कहकर बुलाया करते थे? भाऊ, बेटा, यशोधर या भाई? तो वो बोला करते थे भाऊ, भाऊ बोला करते थे। मराठी में बोला जाता है भाऊ, तो वो बोला करते थे। Question number 39, silver wedding में गाउन पहनते समय यशोधर बाबू को कौन सी बात चुभी थी? उनका बेटा भूषण उनके लिए गाउन लेकर आया था। जब वो गाउन पहन रहे थे तो क्या बात थी जो उनको बहुत बुरी लगी थी, अच्छी नहीं लगी थी? पत्नी द्वारा उपेक्षा करना, भूषण के व्यंग वचन, केक काटना या दूध लाने की बात कहना। तो उनको जो अच्छी नहीं लगी थी वो थी दूध लाने की बात कहना। क्यों? वो सुबह सुबह जाया करते थे दूध लाने के लिए, तो भूषण ने बोला कि आप सुबह सुबह ये गाउन पहन के दूध लाने जाया करेगा। तो यहाँ यशोधर बाबू चाहते थे कि बाबा आप जो हैं वो दूध लाने मत जाइएगा, हम हम दूध ले आएंगे जाके। वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे ललकन, लेकिन लेकिन उसने बोला कि आप दूध तो लाइएगा लेकिन ये गाउन पहन के जाइएगा। तो ये बात उनको बहुत ही ज्यादा चुभी थी उस उस वक्त। क्वेश्चन नंबर 40, जब सब्जी लेकर यशोधर घर पहुंचे तो उनकी दशा कैसी थी? अब क्या हुआ था, वो ऑफिस से चले, बिरला मंदिर गए, फिर सब्जी खरीदी और सब कुछ करते हुए जब वो घर पहुंचे तो उनकी दशा, और सब घर पहुंचे तो देखा वहां पे पार्टी चल रही थी सिल्वर वैडिंग की। तो अब उनकी दशा कैसी थी, वो कैसे महसूस कर रहे थे? द्वारिका जाने वाले सुदामा जैसी। अब उनकी हालत ऐसी हो गई थी पूरा दिन की, ठीक है। और अब द्वारिका मतलब घर पहुंच रहे थे, पार्टी चल रही थी अच्छी जगह पे। द्वारिका से लौटे सुदामा जैसी, बचपन के सुदामा जैसी, पत्नी के साथ सुदामा जैसी। तो उनकी जो दशा थी वो थी द्वारिका जाने वाले सुदामा जैसी, मतलब एकदम फटे हाल, और वो कहाँ जा रहे हैं? द्वारिका, श्री कृष्ण से मिलने की। तो ऐसी उनकी कंडीशन थी उस समय। अब है क्वेश्चन नंबर 41। 41 में क्या है, यशोधर बाबू के कितने बेटे थे, उनके पुत्र कितने थे? 1, 2, 3 या 4? तो उनके कितने थे? 3 पुत्र थे, 3 पुत्र और एक पुत्री थी उनकी।
क्वेश्चन नंबर 42, यशोधर बाबू किस प्रकार का किस प्रकार के जीवन के पक्षधर थे? वो क्या कैसा खुद जीवन जीते थे और चाहते थे कि सभी वैसा जीवन जिए? बनावटी, धार्मिक, मौज मस्ती या सादगीपूर्ण? तो यशोधर बाबू सादगीपूर्ण जीवन के पक्षधर थे। वो खुद भी वैसा ही जीवन जीते थे और चाहते थे कि उनके परिवार वाले भी ऐसा ही जीवन जिए। क्वेश्चन नंबर 43, यशोधर बाबू जुड़े हुए थे, किस चीज से जुड़े हुए थे? आधुनिकता से, पुरानी परंपराओं से, विलायती जीवन से, सरकारी कार्यालय से। तो वो जुड़े हुए थे अपनी पुरानी परंपराओं से। भाई वो अभी तक फॉलो करते आ रहे थे तो वो उससे से जुड़े हुए थे, हट नहीं पा रहे थे उन सारी चीजों, जिसकी वजह से उनके उनके बच्चों और पत्नी के बीच में हमेशा द्वंद्व हुआ करता था, क्योंकि भाई बच्चे और पत्नी पाश्चात्य संस्कृति की तरफ झुक गए थे और ये पुरानी परंपराओं से ही जुड़े हुए थे। अब है क्वेश्चन नंबर 44, यशोधर बाबू की पत्नी किसका साथ देती थी? उनकी पत्नी किसका साथ दिया करती थी? पति का, आधुनिकता का, अपने बच्चों का या मौज मस्ती का? तो उनकी पत्नी जो थी वो हमेशा अपने बच्चों का साथ दिया करती थी। जब भी कुछ हो, बहस हो, कोई भी चीज हो, तो वो अपने बच्चों के पक्ष में आ जाया करती थी। उनकी तरफ से बोलना या उनके मतों को मानना ये उनके साथ में था। क्वेश्चन नंबर 45 क्या दिया? यशोधर बाबू के बड़े लड़के को कितने रुपए मासिक की नौकरी मिली थी? तो बड़ा बेटा उनका था भूषण, उसको कहाँ मिली थी? विज्ञापन कंपनी यानी एडवर्टाइजमेंट कंपनी में उसको जॉब मिली थी। तो हाँ, उसको सैलरी कितनी मिल रही थी? अट्ठारह हजार रुपए, सोलह हजार रुपए, पंद्रह हजार रुपए या चौदह हजार रुपए? सॉरी सॉरी हम गलत बोल गए, अट्ठारह सौ रुपए या सोलह सौ रुपए, पंद्रह सौ रुपए या चौदह सौ रुपए। तो उसको जो नौकरी मिली थी वो थी पंद्रह सौ रुपए की, पंद्रह सौ रुपए की उसको नौकरी मिली थी। अब है क्वेश्चन नंबर 46, यशोधर बाबू का अपने बच्चों के प्रति कैसा व्यवहार था? वो कैसा व्यवहार रखते थे अपने? स्नेहपूर्ण, ईर्ष्यापूर्ण, घृणापूर्ण या अलगाव भरा? तो अब ये क्या था, अलगाव भरे का तात्पर्य यहाँ है कि थोड़ा कटे कटे रहना, इतना मिक्सअप नहीं हो पाते थे क्योंकि दोनों की मान्यताएं, सभ्यताएं दोनों अलग अलग फॉलो करते थे, तो इसलिए टकराव होते रहते थे, इसलिए उतना मिक्सअप नहीं हो पाते थे, दोनों में थोड़ा सा डिफरेंसेस रहते थे। तो ये बोलेंगे कि अलगाव भरा जो था वो उनका जीवन रहता था। अब है क्वेश्चन नंबर 47, यशोधर बाबू के क्वार्टर में कितने कमरे थे? जो क्वार्टर उन्हें गवर्नमेंट की तरफ से मिला था जिसमें वो रह रहे थे और बच्चे चाहते थे कि अब वो नया घर ले लिया जाए, तो वो जो क्वार्टर था उसमें कमरे कितने थे? 2, 3, 4 या 1? तो उस क्वार्टर में 2 कमरे थे, तो इसलिए बहुत छोटा था भाई, इतना बड़ा परिवार।
तो अब उसमें रहना भी मुश्किल होता था, तो इसीलिए सब चाहते थे कि वो घर बदल दिया जाए। क्वेश्चन नंबर 48, सिल्वर वैडिंग पर भूषण ने अपने पिता को क्या उपहार दिया था? सिल्वर वैडिंग थी तो क्या गिफ्ट लेकर आए थे? घड़ी, पैंट, पैंट और कमीज या ऊनी ड्रेसिंग गाउन। तो वो लेकर आए थे क्या? ऊनी ड्रेसिंग गाउन जो है वो लेकर आए था भूषण अपने पापा के लिए। क्वेश्चन नंबर 49 है, किशन दा का पूरा नाम क्या था? देखिए यशोधर बाबू का पूरा नाम हमने जान लिया, वाईडी पंत। अब किशन दा का पूरा नाम क्या था? कृष्ण पांडे, गोपीनंद, कृष्णा कृष्णानाथ पांडे या कृष्णानंद पांडे। तो किशन दादा का पूरा नाम था कृष्णानंद पांडे। देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको ध्यान रखिएगा क्योंकि पूरे पूरे नाम किशन दा किशन दा हर जगह उनको बोला जा रहा है, लेकिन पूरा नाम भी कहीं पूछा जाएगा तो वो आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर है फिफ्टी। फिफ्टी में क्या दिया है? यशोधर पंत अपनी घड़ी रोजाना सुबह शाम किससे मिलाया करते थे? सुबह और शाम किससे मिलाया करते थे? टीवी से, दीवार घड़ी से, रेडियो समाचार से या इनमें से कोई नहीं। तो वो सुबह सुबह अपनी सुबह शाम मिलाया करते थे दीवार घड़ी से, जो उनकी ऑफिस में लगी हुई थी ना घड़ी, उस वाले से वो मिलाया करते थे। तो वो ध्यान रखिएगा, दीवार घड़ी से वो समय मिलाया करते थे। क्वेश्चन नंबर 51, यशोधर पंत को चड्ढा की कौन सी बात इम्प्रॉपर महसूस होती थी? चड्ढा वो जो उनके ऑफिस में था जिसने उनसे सिल्वर वेडिंग के लिए पैसे मांगे थे पार्टी के लिए, तो वो उसकी क्या बातें थी जो उनको अच्छी नहीं लगती थी? मोहरी वाली पतलून, पहले चलती थी ना चौड़ी मोहरी, नीचे का जो पतलून यानी पैंट का जो हिस्सा था वो बहुत चौड़ा होता था। ऊंची एड़ी के जूते, जूते भी हील वाले पहने जाते थे, वो वाला पहनता था वो। का और खा दोनों सही है या इनमें से कोई नहीं? तो सही क्या है? का और खा, मतलब वो चौड़ी पतलून, मोहरी वाली पतलून जो पैंट का निचला हिस्सा होता था वो बेल बॉटम जिसको बोलते थे, वो वाला पहनता था वो, और उसमें हील जो है वो शूज पहनता था। तो ये चीज उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी। क्वेश्चन नंबर 52, यशोधर बाबू को कौन सी सवारी निहायती बेहुदा लगती थी? वो ऑफिस से घर पैदल आते थे, मगर कौन सी सवारी थी जो उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी? रेलगाड़ी, स्कूटर, साइकिल या गाड़ी? वो उनको बिल्कुल बेकार लगती थी, वो थी स्कूटर। भाई सब बोलते थे चला लीजिए, इतनी दूर आप पैदल आते हैं, लेकिन उनको बिल्कुल भी ये चीज पसंद नहीं थी। क्वेश्चन नंबर 53, यशोधर पंत के कितने बच्चे थे? तो अभी हमने थोड़ी देर पहले एक क्वेश्चन सॉल्व किया था, उनके बेटे कितने थे, तो उनके कितने बताए थे हमने? तीन बेटे बताए थे और उनके एक बेटी थी, तो टोटल उनके कितने बच्चे हुए? चार बच्चे थे। यशोधर पंत जी के चार बच्चे थे, जिनमें तीन बेटे और एक बेटी थी।
क्वेश्चन नंबर 54, यशोधर का दूसरा बेटा क्या करता था? पहला बेटा हमने क्या देखा था, वो विज्ञापन कंपनी में कार्य करता था और उसे 1500 रुपए सैलरी मिलती थी। अब उनका आया दूसरा बेटा, नौकरी करता था, साफ सफाई करता था, आईएएस की तैयारी कर रहा था या समाज सेवा। तो वो क्या कर रहा था, आईएएस की तैयारी कर रहा था। क्वेश्चन नंबर 55, यशोधर का तीसरा बेटा स्कॉलरशिप लेकर कहाँ चला गया था? फिर उनका जो तीसरा बेटा था उसने स्कॉलरशिप ली थी और वो कहाँ गया था? पाकिस्तान, जापान, कनाडा या अमेरिका? वो चला गया था अमेरिका। अमेरिका जाकर वहीं पर वो स्कॉलरशिप के जरिए पढ़ाई कर रहा था। क्वेश्चन नंबर 56, यशोधर पंत का बार बार किस शब्द का प्रयोग करते थे? यशोधर पंत जी बार बार किस शब्द का प्रयोग करते थे? Excuse me, sorry, it's okay, somehow improper. तो वो करते थे कौन से शब्द का इस्तेमाल? समहाउ इनप्रॉपर शब्द का इस्तेमाल किया करते थे। बात बात पे, जैसे उसको इसको बोलते हैं तकिया कलाम। बहुत से लोग होते हैं ना, अपने कोई बात को जैसे हर सेंटेंस के बाद कोई या दो तीन सेंटेंस के बाद कोई शब्द को बार बार बोला जाए, बार बोला जाए तो उसको बोलते हैं तकिया कलाम। तो इसी तरीके से इसको क्या बोलते थे, उनका तकिया कलाम था समहाउ इनप्रॉपर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 57 पे। यशोधर पंत की सिल्वर वैडिंग का प्रबंध किसने किया था? जो प्रबंध वहां पे जो अरेंजमेंट ही सब किया गया था वो किसने किया था? रमेश ने, भूषण ने, जनार्दन जोशी ने या इनमें से कोई नहीं? तो ये सारा प्रबंध उनके बड़े बेटे भूषण ने किया था। क्वेश्चन नंबर 58, 58 में क्या है, यशोधर बाबू कौन से पद पर कार्यरत थे? देखिए जब वो दिल्ली आए थे तो उन्हें सबसे पहली नौकरी बॉय सर्विस की मिली थी, लेकिन अभी एट प्रेजेंट जब ये कहानी लिखी जा रही है तो वो उस समय किस पद पर थे? इंस्पेक्टर थे, सब सब इंस्पेक्टर थे, सफाई कर्मचारी थे या सेक्शन ऑफिसर थे? इस समय वो क्या थे? सेक्शन ऑफिसर थे। अब है क्वेश्चन नंबर 59, जन यशोधर बाबू अपने परिवार को किसके संस्कारों में डालना चाहते थे? किसके संस्कार उनको चाहते थे कि वो लोग ग्रहण कर लें तो उनको बड़ा अच्छा लगेगा? श्री राम जी के, जनार्दन जोशी के, भूषण के या किशन दा के? तो यशोधर बाबू किशन दा के किशन दा के व्यवहारों में अपने परिवार को ढालना चाहते थे कि वो उससे थोड़ा अटैच हो जाएं।
क्वेश्चन नंबर 60, किशन दा कैसे हृदय के व्यक्ति थे? किशन दा कैसे व्यक्ति थे? अभी हमने हमने ये तो देख लिया था यशोधर बाबू कैसे व्यक्ति थे, अब पूछा जा रहा है किशन दा कैसे व्यक्ति थे। कोमल, कठोर, सरल हृदय या इनमें से कोई नहीं। तो किशन दा कैसे थे? सरल हृदय व्यक्ति थे, मतलब जैसा वो आप अंदर से थे वैसे ही वो बाहर थे, कोई बनावटी नहीं, कुछ नहीं, ऐसा उनके अंदर कुछ भी नहीं था। क्वेश्चन नंबर 61, 61 में क्या है? यशोधर बाबू घर से ऑफिस कैसे जाते थे? अब वो घर जाते थे, घर से बिरला मंदिर जाते थे, बिरला मंदिर के बाद सब्जी मंडी सब्जी लेने जाते थे, फिर उसके बाद वो घर पहुंचते थे। तो ये सारा जो पहुंचने का तरीका था वो कैसे वो तय करते थे? बस से, कार से, पैदल या रथ से। तो वो कैसे जाया करते थे? पैदल। सब कुछ, ऑफिस से बिरला मंदिर, बिरला मंदिर से सब्जी मंडी, सब्जी लेते थे, फिर घर आते थे, ये सभी कुछ वो पैदल किया करते थे। क्वेश्चन नंबर 62, यशोधर बाबू को किससे तकरार होती थी? किससे उनकी बार बार जो है तकरार या वाद विवाद हो जाया करते थे? भाई से, किशन दास से, पत्नी और बच्चों से या इनमें से कोई नहीं। तो बार बार तकरार हुआ करती थी पत्नी और बच्चों से। अब है क्वेश्चन नंबर 63। 63 में क्या दिया है? यशोधर बाबू की बेटी क्या पहनती थी? क्या पहनती थी, एक तो ये है, और क्या पहना करती थी जो यशोधर बाबू को बिल्कुल पसंद नहीं आता था, वो क्या चीज थी? कुर्ता, पजामा, सूट या जीन्स। तो उनकी बेटी जो पहना करती थी जीन्स। और अगर इसको ऐसे भी पूछा जा सकता है कि उनकी बेटी क्या पहनती थी जो यशोधर बाबू को पसंद नहीं आता था, तो उसको आप बोलेंगे जीन्स उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी। क्वेश्चन नंबर 64, तजिया का क्या अर्थ है? यहां पर दिया है तजिया का क्या अर्थ है। तजिया शब्द जो दिया गया है उसका मतलब क्या होता है? गुस्सा, व्यंग्यात्मक, भावनात्मक, इनमें से कोई नहीं। तो उसका मतलब होता है व्यंग्यात्मक, किसी का मजाक उड़ाते हुए कोई बात को कहना, वो कहलाता है व्यंग्यात्मक। क्वेश्चन नंबर 65, 65 में है सिल्वर वैडिंग पार्ट किस विधा में लिखा गया है? ये जो पार्ट हमने पढ़ा ये गद्य की किस विधा में लिखा गया? आपको पता है कि गद्य खंड या काव्य खंड कई विधाओं में अलग-अलग तरीकों में लिखा जाता है। तो ये हमारा पाठ किस विधा में लिखा गया है? निबंध है, नाटक है, एकांकी है या कहानी है? तो ये हमने एक कहानी पढ़ी है, ये पूरी क्या है? एक कहानी है।
क्वेश्चन नंबर 66, पार्टी में बाबू का व्यवहार कैसा था? बाबू मतलब यशोधर बाबू का व्यवहार कैसा था? देखिए, ये सिल्वर वेडिंग हो या पार्टी हो, ये सभी कुछ उनको पसंद नहीं आता था। तो अब एकदम से जब वो ऑफिस से घर पहुंचे, एक तो सरप्राइज की घर में पार्टी, उन्हें पहले से पता नहीं था, और दूसरा ये पार्टी उनको पसंद नहीं थी, ये सब चीजें करना। तो उनका व्यवहार कैसा हो जाएगा? मनमोहक, मतलब बहुत गुस्से वाला व्यवहार हो गया था देखकर, मतलब वो गुस्सा करने लगे थे, ऐसा तो नहीं था, वो उन्होंने पार्टी के अंदर गए थे लेकिन तब भी उसको पूरी तरीके से एंजॉय नहीं कर रहे थे, उदास हो गए थे, विचित्र। तो यहाँ पर क्या था, उनका व्यवहार विचित्र हो गया था, क्योंकि सब लोगों से सही से मिल नहीं रहे थे, उनके लोगों का जवाब ठीक से नहीं दे रहे थे, केक काटने के लिए नहीं आ रहे थे, गिफ्ट नहीं ले रहे थे, और बीच में जाके वो पूजा में बैठ गए थे, संध्या अर्चना में बैठ गए थे। तो ये सब कुछ जो है ना वो बड़ा ही विचित्र था उनका व्यवहार। क्वेश्चन नंबर 67, 67 में क्या है, यशोधर बाबू की बेटी क्या करना चाहती थी? मतलब अब सभी कुछ ना कुछ कर रहे हैं तो उनकी बेटी भी कुछ पढ़ाई करके कुछ करना चाहती, तो क्या करना चाहती थी? आईएएस की तैयारी कर रही थी, पुलिस की नौकरी करना चाहती थी, डॉक्टर की पढ़ाई के लिए अमेरिका जाना चाहती थी, या इनमें से कोई नहीं। तो इन, उसकी, उनकी जो बेटी है वो डॉक्टर की पढ़ाई के लिए अमेरिका जाना चाहती थी। क्वेश्चन नंबर 68, गिरीश कौन था? गिरीश पार्टी में एक लड़का आया था गिरीश, वो कौन था? यशोधर का बेटा था, यशोधर की पत्नी का चचेरा भाई था, जो उनकी वाइफ यशोधर की वाइफ थी उनका चचेरा भाई था, यशोधर का ससुर था या यशोधर का बड़ा भाई था। तो गिरीश कौन था? यशोधर की पत्नी का चचेरा भाई था जो उस पार्टी में आया था। क्वेश्चन नंबर 69, 69 में क्या है, कहानी के अनुसार नई पीढ़ी किसे महत्व देती है? जो नई पीढ़ी है यानी कि अभी जो पीढ़ी चल रही है, यंग पीढ़ी, वो किस चीज को महत्व देती है? समाज को, भौतिकता को, नैतिकता को, या इनमें से कोई नहीं। तो वो क्या देती है? वो भौतिकता को, मतलब क्या चीज हमें प्रेजेंट रूप में सुख दे रही है, ये सब चीजों पर वो ज्यादा महत्वपूर्ण उसके लिए होती है। क्वेश्चन नंबर 70, यशोधर पंत की पत्नी कैसे सैंडल पहनती थी? अब यशोधर पंत की पत्नी, अब ये जो क्वेश्चन है ये ध्यान रखिएगा, दो तीन तरीके से पूछा जा सकता है। यशोधर पंत की पत्नी क्या पहना करती थी जो उनको पसंद नहीं आता था?
क्या चीज़ पहनती थी जो क्या कहते हैं अब पाश्चात्य संस्कृति से रिलेटेड था, तो कई तरीके से। अब इसमें क्या था, छोटे आ, क्या कहते हैं, छोटे सैंडल पहनती थी, चपटे सैंडल पहनती थी, ऊंची हील वाले या इनमें से कोई नहीं। तो वो कैसे पहनती थी, ऊंचे हील वाले सैंडल्स पहनती थी जो यशोधर बाबू को पसंद नहीं आता था। कट स्लिप ब्लाउज पहना करती, जो स्लीवलेस जिनको बोलते हैं वो पहनती थी, तो वो सब यशोधर बाबू को पसंद नहीं आया करता था। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो इस silver wedding कहानी की रचना मनोहर श्याम जोशी ने की है। इस पाठ के माध्यम से पीढ़ी के अंतराल का मार्मिक चित्रण किया है, यानी कि एक पीढ़ी के बाद दूसरी पीढ़ी के बीच जाहिर सी बात है उम्र का अंतराल तो होता ही है, लेकिन सोच विचार का भी अंतराल बहुत ज़्यादा होता है। ये अंतराल अगर आ, सोच को अगर हम थोड़ा नहीं सही करते, जो नई पीढ़ी है वो और जो पुरानी पीढ़ी है वो, थोड़ा सा पुरानी पीढ़ी झुक जाए थोड़ा और नई पीढ़ी है वो भी झुक जाए, तो ये अंतराल काफ़ी हद तक खत्म हो सकता है। लेकिन अगर जब नहीं झुकाव होता तो ये अंतराल बढ़ता चला जाता है। आधुनिकता के दौर में यशोधर बाबू परंपरागत मूल्यों को हर हाल में जीवित रखना चाहते हैं। मतलब जो शुरू से वो सोचते और करते चले आ रहे हैं, वो चाहते हैं कि वो आगे भी चलता ही रहे, वो रहे तो तो हो ही रहा है और आगे उनके बच्चे भी उस चीज़ को फॉलो करें, ये वो चाहते हैं। उनका उसूल पसंद होना दफ्तर एवं घर के लोगों के लिए सरदर्द बना हुआ है। मतलब जो उनके उसूल हैं वो प्रॉपर उसी पे चलते हैं, कभी इधर से उधर नहीं होते। ये जो है ऑफिस के लोगों के लिए भी और घर के लोगों भी कहीं ना कहीं परेशानी का कारण बना रहता है। यशोधर बाबू को दिल्ली में अपने पांव जमाने में किशन दा ने मदद की थी, अतः वे उनके आदर्श हैं। जब यशोधर बाबू पहली बार दिल्ली आए तो यहाँ पर जॉब करने के लिए ए, तो इनको कहीं पे जॉब नहीं थी, साथ ही इनको रहने की जगह नहीं थी, तो यशोधर बाबू ने सॉरी किशन दा ने उन्हें बहुत मदद करी। तो इसलिए किशन दा जो हैं वो यशोधर बाबू के आदर्श बन गए और उन्हीं की हर एक चीज़ जो है यशोधर बाबू कॉपी करने लगे थे। दफ्तर में विवाह की 25वीं सालगिरह के दिन दफ्तर के कर्मचारी मेनन और चड्ढा उनसे जलपान के लिए पैसे मांगते हैं, जो वे बड़े अनमने ढंग से देते हैं क्योंकि उन्हें फिजूल खर्ची पसंद नहीं है। अब क्या होता कि जिस जिस दिन से ये कहानी शुरू होती है उस दिन यशोधर बाबू की 25वीं सालगिरह थी। 25वीं सालगिरह का तात्पर्य यहाँ पे था, हाँ, शादी की सालगिरह थी, 25 साल यानी कि जिसको हम बोल रहे हैं सिल्वर वेडिंग। तो उस दिन क्या होता है, सभी लोग कहते हैं कि भाई पार्टी पार्टी पार्टी, लेकिन ये उनसे भाई पैसे मांगते हैं ज़बरदस्त, ये सब उनसे पैसे ले लेते हैं, लेकिन वो अनमने मन से उनको देना पड़ता है क्योंकि इस तरह की फिजूल खर्ची वगैरह उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है। किसी भी तरह का पार्टी वगैरह बनाना, इस तरह का उत्साह मनाना, ये उनके उसूलों के खिलाफ था। वो ये सब चीज़ों में यकीन ही नहीं करते थे।
यशोधर बाबू के तीन बेटे हैं। अब उनके परिवार के बारे में आते हैं। बड़ा बेटा भूषण विज्ञापन कंपनी में काम करता है, दूसरा बेटा आईएएस की तैयारी कर रहा है और तीसरा छात्रवृत्ति के साथ अमेरिका जा चुका है। तो तीन बेटे हैं, एक विज्ञापन कंपनी एडवर्टाइजमेंट कंपनी में काम कर रहा है, दूसरा आईएएस की तैयारी कर रहा है और तीसरा जो स्कॉलरशिप लेकर वो कहाँ जा चुका है, अमेरिका। बेटी भी डॉक्टरी की पढ़ाई के लिए अमेरिका जाना चाहती है, वह विवाह हेतु किसी भी वर को पसंद नहीं करती। तो अब क्या हुआ कि उनकी जो एक और बेटी है वो डॉक्टरी की पढ़ाई करने के लिए अमेरिका जाना चाहती है और शादी नहीं करना चाहती। जितने भी उसको लड़के दिखाए जाते हैं सभी को वो नापसंद कर देती है, वो नहीं करती है शादी। यशोधर बाबू बच्चों की तरक्की से खुश हैं, किंतु परंपरागत संस्कारों के कारण वे दुविधा में हैं। सभी बच्चे अच्छी प्रगति कर रहे हैं तो वो खुश है इस चीज से, प्रगति से, लेकिन जो परंपरागत चीजें हैं उन चीजों के कारण दुविधा में है। कहने का तात्पर्य, जैसे इसको हम एग्जाम्पल के तौर पे आपको ऐसे बताते हैं कि उनका बड़ा बेटा जो विज्ञापन कंपनी में कार्यरत है वो क्या है, वो जिस पोस्ट पे है उस पे उसको कहीं ज्यादा सैलरी एकदम से मिल रही है। तो अब उन्हें ये लगता है कि भाई इतनी जल्दी इतनी सैलरी पाना ठीक नहीं। उनके समय में भाई सैलरी पहले तीन, साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये स्टार्टिंग होती थी, आज पाँच हज़ार, छः हज़ार से स्टार्टिंग हो रही, तो उन्हें ये डिफरेंस लगता है कि पाँच हज़ार बहुत होता है, तो ये डिफरेंस उन्हें लगता है कि नहीं ये बहुत ज़्यादा है। उसी तरह दूसरी चीज़ है उनकी बेटी, उनकी बेटी का पहनावा, वो चाहते हैं साड़ी में सलवार सूट में रहे, जबकि वो जीन्स और कट स्लिप वगैरह जो पहनती है ये उनको बिल्कुल पसंद नहीं आता। तो ये चीज़ें हैं कि उनकी परंपरागत मूल्य जो हैं वो आधुनिकता के साथ टकराते रहते हैं, इसलिए बच्चों की प्रगति भी उन्हें कहीं ना कहीं पूरी तरीके से खुश नहीं होने देती है। उनकी पत्नी ने स्वयं को बच्चों की सोच के साथ ढाल लिया है। आधुनिक ना होते हुए बच्चों के जोर देने पर वे अधिक मॉडर्न बन गई हैं। जहां यशोधर बाबू अपने आप को आधुनिकता के साथ ढाल नहीं पा रहे, लेकिन उनकी पत्नी ने अपने अपने हिसाब अपने आप को बच्चों के हिसाब से ढाल लिया, यानी कि उनकी जो लाइफ है, आधुनिकता है, उसे उन्होंने अपनाया है और अपने आप को काफ़ी हद तक वो मॉडर्न बना चुकी हैं। मतलब कहने का तात्पर्य है कि वो बेटी के कहे तरीकों पे ऊंचे हिल की सैंडल पहनती हैं, कट स्लिप ब्लाउज पहनती हैं, बालों के तरह तरह स्टाइल बनाती हैं। तो ये जो मॉडर्निटी होती है वो काफ़ी हद तक वो बच्चों के हिसाब से अपने अंदर लेकर आ चुकी हैं, इसीलिए वो बच्चों के साथ सामने बैठा पा रही हैं। बच्चे घर पर सिल्वर वैडिंग की पार्टी रखते हैं। अब प्रेजेंट डे पे आते हैं, ये तो उनका बैकग्राउंड वगैरह सब बताया। अब उनकी चूकू चूंकि उनकी क्या कहते हैं पच्चीसवीं सालगिरह थी शादी की, तो सिल्वर वैडिंग की पार्टी रखी जाती है घर में। लेकिन यशोधर बाबू इस बात से पूरी तरीके से अनभिज्ञ हैं, उनको नहीं पता है कि घर में पार्टी है। वो तो ऑफिस में आराम से आते हैं रात में आठ बजे तक, जैसे उनके आने का रूटीन था, सब्जी भाजी लेते हुए घर पहुंचते तो देखते हैं कि घर में बड़ी चहल पहल है, तब उन्हें पता चलता है कि घर में सिल्वर वेडिंग की पार्टी है। तो अब क्या होता है, जो यशोधर बाबू के उसूलों के खिलाफ था, तो अब ये उसूल के उसूलों के खिलाफ क्यों था, क्योंकि उन्हें इस तरीके की फिजूल खर्ची या ऐसे तरीके से सेलिब्रेशन करना पसंद नहीं था।
वो हमेशा किशन दा के उसूलों पे चलते रहे। तो ना जैसे होता ना कि हमारे जो परंपरागत उत्सव होते हैं वो तो बड़े अच्छे से एंजॉय करें, लेकिन हम पर्सनल जैसे बर्थडे पार्टी है या आप एनिवर्सरी पार्टी है, ये सब चीज़ों में वो ज़्यादा यकीन नहीं रखते थे। ये उन्हें लगता था वेस्ट ऑफ द मनी है। उनका बेटा उन्हें ड्रेसिंग गाउन भेंट करता है, मतलब उनको एक ड्रेसिंग गाउन जो होता है स्टार्टिंग मॉर्निंग वॉक में आप देखते हैं ठंड के समय जो है गाउन पहन के जो है वॉक पे जाया जाता है, तो ऐसा एक गाउन उनको उनका बेटा जो है गिफ्ट में देता है। वह सुबह दूध लेने जाते समय उसे पहनकर जाने को कहता है। कहते हैं कि जब आप सुबह दूध लेने जाते हैं तो आप इसे पहनकर जाया करिए, जो उन्हें अच्छा नहीं लगता। अब उन्हें अच्छा क्यों नहीं लगता? कारण भाई बेटे ने ड्रेसिंग गाउन दिया और उनसे बोला कि आप गाउन ये पहन के जाया करिए, तो उन्हें अच्छा क्यों नहीं लगता? कारण ये था कि यशोधर बाबू ये चाहते थे कि बेटा ये खुद जिम्मेदारी अपने सर पे ले ले, कि मतलब बाबा आप जो है वो मत जाइए दूध लेने, मैं चला जाऊंगा। यशोधर बाबू ये चाहते थे कि मेरी ये जिम्मेदारी मेरा बेटा ले ले, लेकिन उल्टा जो है उनका बेटा उन्हें गाउन देता है और बोलता है कि आप जाइए दूध लेने के लिए के लिए, तो ये इस वजह से उन्हें बुरा लगता है। बेटे का ज़रूरत से ज़्यादा तनख्वाह पाना, तनख्वाह की रकम स्वयं पर खर्च करना, उनसे किसी भी बात की सलाह ना मांगना और दूध लाने का जिम्मा स्वयं ना लेना, उन्हें ड्रेसिंग गाउन पहनकर दूध लेने जाने की बात कहना जैसी बातें यशोधर बाबू को बुरी लगती थी। अब इन बच्चों में क्या लगता था, ज़रूरत से ज़्यादा वो तनख्वाह पा रहे थे, तनख्वाह जितनी भी पाते थे वो अपने हिसाब से खर्च करते थे, किसी भी चीज़ में माँ बाप की सलाह नहीं लेना, हर चीज़ अपने तरीके से करना और दूध लाने के लिए कहना, ये सारी चीज़ें जो हैं उनको यशोधर बाबू को बिल्कुल अपने बच्चों की चीज़ें पसंद नहीं आती थी। जीवन के इस मोड़ पर वे स्वयं को अपने उसूलों के साथ अकेले पाते थे। अब जब इस एज पे आ गए थे तो उन्हें लग रहा था कि उनके जो उसूल हैं, जिस तरीके से किशन दा इस एज पे थे तो यशोधर बाबू उनके साथ रहते थे, उनके उसूलों को फॉलो करते थे। आज यशोधर बाबू जो उसूल लिए हैं उनको फॉलो करने वाला कोई नहीं है। तो वो चीज़ इनको बहुत ही अखरती थी कि मेरे ये उसूल शायद मेरे साथ ही रह जाएंगे, आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ये भी तकलीफ उनको कहीं ना कहीं कचोटती रहती थी। तो ये हमारा पाठ था, हमने पढ़ा पीढ़ियों के अंतराल, सोच और तौर तरीकों का जो अंत, अंतर होता है वो इस पाठ के जरिए लेखक ने हमारे सामने रखा था। अब इसी पाठ से रिलेटेड कुछ प्रश्नों को देखते हैं। प्रश्न संख्या एक है, नया छोकरा चड्ढा किस प्रकार की धृष्टता करता है? अब जो जिस दिन सिल्वर वेडिंग होता है ना, उस दिन यशोधर बाबू शाम को जब ऑफिस से चलने लगते हैं तो जो नया नया लड़का आया होता है चड्ढा, वो बहुत ही फेमिलियर हो जाता है यशोधर बाबू के साथ और उनसे पैसे मांगता है। तो वो जिस तरीके से हुआ था आपको वो चीज़ यहाँ पर लिखनी है। चड्ढा असिस्टेंट ग्रेड में आया था, चूंकि वह नौजवान था इसलिए वह पंत बाबू के साथ धृष्टता किए जा रहा था। उसकी उम्र का लिहाज भी वह नहीं करता था। उनकी घड़ी को वह चूहेदानी कहता, कभी उनकी कलाई पकड़ लेता। उसे इस बात का जरा भी ख्याल नहीं होता था कि पंत बुजुर्ग व्यक्ति हैं।
वह तो अपनी जवानी के जोश में जो कुछ करता उसे अच्छा लगता। धीरे धीरे यशोधर पंत ने इन बातों की ओर ध्यान देना छोड़ दिया। वे किसी तरह से विरोध, किसी तरह का विरोध भी नहीं करते थे। तो वो जो लड़का था वो जवानी के जोश में था, शायद उसे काफी हद तक अपने बड़े अफसर या बड़े उम्र के व्यक्ति के साथ जो बिहेवियर के जो एटिकेट्स होते हैं वो नहीं पता था। उस तरीके मजाक मजाक में ही वो बहुत सी ऐसी बातें बोल जाता था जो यशोधर बाबू को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया करती थी। अब हम आते हैं प्रश्न संख्या दो पर। प्रश्न संख्या दो है, किशन दा का बुढ़ापा सुखी क्यों नहीं रहा? अब सुख, किशन दा का बुढ़ापा सुखी क्यों नहीं रहा? यशोधर बाबू के आदर्श, उन्होंने शादी नहीं करी, उनके कोई बच्चे नहीं थे, उन्होंने रिटायरमेंट की कोई प्लानिंग नहीं करी कि कहाँ रहेंगे क्या रहेंगे। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जिसकी वजह से उनका बुढ़ापा अच्छा नहीं गया था। तो क्या था, किशन दा का बुढ़ापा सुखी नहीं रहा। उनके तमाम साथियों ने हौस खास, गीन पाक, कैलाश कहीं ना कहीं जमीन ली, मकान बनवाया, लेकिन उन्होंने कभी इस ओर ध्यान नहीं दिया। रिटायर होने के छह महीने बाद जब उन्हें क्वार्टर खाली करना पड़ा तब उनके द्वारा उपकृत लोगों ने में से एक ने भी उन्हें अपने यहाँ रखने की पेशकश नहीं करी। मतलब रिटायरमेंट हो गया तो अब भाई ऑफिस का क्वार्टर खाली करना पड़ेगा, मगर इन्होंने कोई घर नहीं लिया था। इस कारण से जब छह महीने बाद उन्हें घर खाली करना पड़ा तो उन्होंने, किशन दा ने बहुत से लोगों की मदद करी थी, लेकिन किसी भी व्यक्ति ने पेशकश नहीं करी कि आइए और हमारे घर में रहिए। स्वयं यशोधर बाबू उनके सामने ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं रख पाए क्योंकि उस समय तक उनकी शादी हो चुकी थी और उनके दो कमरों के क्वार्टर में तीन परिवार रहा करते थे। किशन दा कुछ साल राजेंद्र नगर में किराए के क्वार्टर लेकर रहे और फिर अपने गांव लौट गए, जहां साल भर बाद उनकी मृत्यु हो गई। विचित्र बात यह है कि उन्हें कोई भी बीमारी नहीं हुई, बस रिटायर होने के बाद मुरझाते सूखते ही चले गए। अकेलेपन ने उनके अंदर की जीवन शक्ति को समाप्त कर दिया। तो अब क्या हुआ, जो खुद यशोधर बाबू भी, भाई यशोधर बाबू उनको आदर्श मानते थे, वो खुद भी पेशकश नहीं कर पाए कि आइए हमारे पास यहाँ पर रहिए, क्योंकि उन्हें जो ऑफिस की तरफ से क्वार्टर मिला हुआ था वो बहुत छोटा था, इनकी शादी हो चुकी थी, इनके भी परिवार बढ़ रहा था, तो इस वजह से वो नहीं कर पाए। तो रिटायर होने के कुछ टाइम तक तो वो भाई एक क्या कहते हैं मकान किराए ले पर रहे, लेकिन उसके बाद गांव गए। गांव में इनको बीमारी नहीं हुई, लेकिन धीरे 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 वो जो है उनका शरीर सूखता गया और उनकी मृत्यु हो गई। तो सबसे बड़ा कारण था अकेलापन, उन्हें अकेलापन खाया जा रहा था, जिस कारण से ये मृत्यु का कारण उनका बना। प्रश्न संख्या तीन है, यशोधर बाबू किशन दा की किन परंपराओं को अभी तक निभा रहे थे? वो कौन कौन सी चीजें थी जो किशन दा करते थे और यशोधर बाबू भी उनको करते रहे और आगे भी करना चाहते थे, तो वो परंपराएं आपको बतानी है। तो क्या यशोधर बाबू किशन दा के भक्त हैं? वे उनके विचारों का अनुसरण करते हैं जो निम्नलिखित है। क्या है? उन्होंने कभी मकान नहीं लिया क्योंकि किशन दा ने कहा कि मूर्ख मकान बनवाते हैं और समझदार उसमें रहते हैं। जिस तरीके से किशन दा ने अपने जी, जीवन काल में कभी कोई मकान नहीं लिया, उसी तरीके से यशोधर बाबू भी यही कार्य कर रहे थे, उन्होंने भी कोई मकान नहीं लिया, क्योंकि उनका किशन दा का कहने का मतलब था कि मूर्ख मकान बनवाते हैं और अकलमंद उसके अंदर रहते हैं, तो अगर हम मकान बनवाएंगे तो हम मूर्ख हो जाएंगे, इसलिए वो उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने कभी अपने सिद्धांतों को नहीं छोड़ा, किशन दा ने भी अपने सिद्धांतों को मरते दम तक नहीं छोड़ा और यशोधर बाबू भी अभी उन्हीं सिद्धांतों पर चल रहे थे और उन्होंने भी उन सिद्धांतों को नहीं छोड़ा था। उन्हें हर नई चीज में कमी नजर आती थी। किशन दा के सामने अगर कोई भी नई चीज रख दीजिए तो उसमें कोई ना कोई कमी या कुछ कर देते थे और यही काम यशोधर बाबू भी करते थे। वे किशन दा की उस बात को मानते कि जवानी में व्यक्ति गलतियां करता है परंतु बाद में समझदार हो जाता है, यानी कि जब व्यक्ति जवान रहता है तो बहुत सारी गलतियां करता है, लेकिन जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ती है वो समझदार होता चला जाता है। वे जनेऊ पुण्यों के दिन सब कुमाइयों को जनेऊ बदलने के लिए अपने घर बुलाते थे, होली मनाते तथा रामलीला की तालीम के लिए क्वार्टर का एक कमरा देते थे। यानी कि जो किशन दा करते थे, जनेऊ पुण्य जो होता है वो होली के टाइम जनेऊ बदला जाता है, वो कार्य वो अभी भी करते थे जो यशोधर बाबू का, किशन दा करते थे, यशोधर बाबू भी कर रहे हैं। होली के लिए, सॉरी, रामलीला के लिए अपने क्वार्टर का कमरा जो है वो जो दिया करते थे कि यहाँ पे प्रैक्टिस करिए, और साथ ही साथ में होली भी मिलकर मनाया करते। तो ये सब बहुत सारी चीजें ऐसी थी जो किशन दा करते रहे और यशोधर बाबू भी कर रहे हैं। प्रश्न संख्या चार है, यशोधर बाबू की घर के लोगों से किस किस बात पर नहीं बनती थी? यशोधर बाबू की घर के लोगों से नहीं बनती थी, तो वो बातें आपको लिखनी है, कौन कौन सी बातों पर नहीं बनती थी। पिछले कई वर्षों से यशोधर बाबू अपनी पत्नी और बच्चों से हर छोटी बात में मतभेद होने लगा था। इसी वजह से वे घर जल्दी लौटना पसंद नहीं करते थे। जब तक बच्चे छोटे थे तब तक वह उनकी पढ़ाई लिखाई में मदद करते थे। अब बड़ा लड़का एक प्रमुख विज्ञापन कंपनी में नौकरी पा गया। यद्यपि समहाउ यशोधर बाबू को अपने साधारण पुत्र के असाधारण देने वाली नौकरी ये कुछ समझ में नहीं आती थी। तो कहने का तात्पर्य यहाँ है कि जो उनकी नौकरी थी अपने बेटे की, वो उनको कहीं नहीं समझ, साधारण सी नौकरी है और उसमें वेतन इतना ज़्यादा मिल रहा है, ये बात उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आती थी। तो इस तरीके से इस अध्याय को हमने यहाँ पर समझा और साथ ही साथ हमने कुछ प्रश्न उत्तर भी किए। आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, इस चीज़ का हमें पूरा यकीन है। ये पार्ट जो हम हिंदी में आपके लिए रिवाइज करा रहे हैं, ये सिर्फ हिंदी में ही नहीं हो रहे हैं, आपके सभी सब्जेक्ट में आपके वन शॉट रिवीजन अवेलेबल है। तो इन तक आप पहुंचेंगे कैसे, इसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnetsbrain.com पे। जब आप यहाँ पर आएंगे तो आप देखेंगे English CBSE English medium दिया हुआ है। आप यहाँ क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने वन शॉट रिवीजन आ जाएगा। इसे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने वो सभी क्लासेस आ जाएंगे जिनमें वन शॉट रिवीजन कराया जा रहा है। Seventh, eighth, nine, tenth, eleventh, twelfth. अब आपको करना क्या है, आपको सिर्फ अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है। क्लास ट्वेल्थ है यहाँ पर, तो इसे हम वॉच now click करेंगे। जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे आपके सामने क्लास ट्वेल्थ के वन शॉट रिवीजन की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। आप यहाँ पर देखिए पूरी इस तरीके से दिया हुआ है। अब आपका जिस भी सब्जेक्ट में आपका एग्जाम होने वाला है आपको वो सब्जेक्ट सिलेक्ट करना है। जैसे ही वो आप सिलेक्ट करेंगे उसके सामने उसके अंदर जितनी भी बुक्स होंगी आपके सामने आएंगी। बुक सेलेक्ट कीजिए, सारे चैप्टर्स लाइन से दिए गए हैं आपकी सुविधा के लिए। ये हमारे चैनल पे सारे ही जितने भी चैप्टर होते हैं टोटली अरेंज किए जाते हैं ताकि आपको किसी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। तो अब जैसे ही आप इसको सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के साथ ही आपके वीडियो स्टार्ट हो जाएंगे। वीडियो देखिए और अपना सारा रिवीजन कंप्लीट कीजिए, लेकिन साथ ही हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने के कारण आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, तो आपको किसी तरह की बाधा का सामना नहीं करना पड़ेगा। हमारे साथ बने रहिए, हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि हम यहाँ पर भरपूर कोशिश करते हैं कि आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी से चलती रहे। इसीलिए हमारे चैनल पे जितना भी कंटेंट आपको प्रोवाइड कराया जाता है ये बहुत ही हाई क्वालिटी का होता है और साथ ही अच्छे टीचर्स के द्वारा इसे एक्सप्लेन किया जाता है। आपको हर एक चीज़ अच्छे से डिटेलिंग में समझाई जाती है कि कोई भी डाउट आपके दिमाग में नहीं रहे, ताकि एग्जाम जब हो तो आप पूरी तरीके से चिंता रहित रहें। Thank you for watching, bye bye.